जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने रिस्क को स्टार्ट किया था, उसकी थोड़ी सी जो बेसिक इंफॉर्मेशन थी, यानी इनिशियल लेवल पे जो रिस्क के हवाले से हमने बात की थी उसको हमने डिस्कस किया लास्ट लेक्चर में, उनको थोड़ा बहुत हमने देखा था। प्लान रिस्क प्रोसेस, इसका जो प्लान Risk Management जो नहीं Risk Management प्लान जो है वो पहला प्रोसेस है उसका Risk Management में, और ये अल्टीमेटली ये एक project management प्लान का कंपोनेंट है। इसके अंदर हम how risk will be identified, यानी कैसे आइडेंटिफाई करना है, एनालाइज करना है, और हमने कैसे मैनेज करना है थ्रू आउट द प्रोजेक्ट, और इसको मॉनिटर कैसे करते रहना है। इसके अंदर जो की जो एलिमेंट्स हैं या की एस्पेक्ट्स हैं उसके अंदर ये है कि how to conduct risk management activities for the project. The key benefit of this process is that to ensure the degree that the degree, type and visibility of risk management are appropriate to both risk and the importance of the project to organization and other stakeholders. Basically हमें क्या करना है कि हर एस्पेक्ट से, हर डिग्री से जो विजिबिलिटी बन सकती है रिस्क की हवाले से, उनके हिसाब से हमें क्या करना है, रिस्क को आइडेंटिफाई भी करना है और उनको हमने एनालाइज भी करना है। एनालाइजेशन दो किस्म की होगी हमें रिस्क के ऊपर, एक Qualitative Analysis होगा और एक Quantitative Analysis होगा। ये आइडेंटिफिकेशन के बाद होगी, यानी पहले हमें आइडेंटिफाई करना होगा, पहले हम प्लान बनाएंगे, उसके बाद आइडेंटिफाई करेंगे रिस्क, उसके बाद Qualitative Analysis होगा, उसके बाद हम क्या करेंगे, Quantitative Analysis करेंगे, उसके बाद हम क्या करते हैं, उनके प्लान्स बनाते हैं कि अगर ये रिस्क हैपन हुआ तो हमें क्या स्ट्रेटेजी अपनानी है। तो उन, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होगा आज के लेक्चर का, जिसको हमने प्लानिंग करनी है कि किस तरह से रिस्क को हमने लेके चलना है थ्रू आउट द प्रोजेक्ट। अगर हम प्लान Risk Management यानी Risk Management प्लान के हवाले से बात करें तो इसकी जो मेजर आर्टिफैक्ट्स रिक्वायर्ड हैं वो प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स होंगे और चार्टर होगा, क्योंकि चार्टर के अंदर हमने ये बात पहले की हुई है कि जो हाई लेवल के रिस्क होंगे, अजम्पशंस होंगी, यानी जो हमने कंस्ट्रेंट्स मेंशन किए होंगे, कंस्ट्रेंट्स क्या होंगे बेसिकली हमारे लिए, वो हमें एक ट्रिगर देते हैं कि ये चीज अगर आपने लिमिट में ये रख के करनी है तो हो सकता है हो सकता है पॉसिबिलिटीज हैं आपके पास, वो रिस्क भी बन सकता है लेटर ऑन, तो उनको आपने कंसीडर करना होगा। और डॉक्यूमेंट्स में से जितने डॉक्यूमेंट्स प्रोजेक्ट के ऊपर होते हैं उनको हम यूटिलाइज करते हुए रिस्क को आ, उनकी प्लानिंग करेंगे। और प्लानिंग के बाद हमने प्लानिंग क्या करनी है उनकी, कि हमने उनको आइडेंटिफाइड कैसे करना है। एक तो हमारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर, उनसे हमने क्लू लेना है कि ये ये रिस्क हैपन हो सकता है, उसके बाद हम उनके साथ में प्लानिंग भी बनानी को आइडेंटिफाई कैसे करना है और इनका Qualitative Analysis कैसे करना है, क्या मेथड होगा हमारा, किस तरीके से हम करेंगे, वो प्लानिंग में हम मेंशन कर देंगे।
High level project boundaries requirements यानी चार्टर के अंदर मेंशन होती हैं और हाई लेवल के रिस्क भी मेंशन होते हैं। Guide the planning risk management, यहाँ पर हमें कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन मिल जाती है या गाइडलाइन मिल जाती है कि रिस्क को हमने लेके कैसे चलना है। प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स में स्टेक होल्डर रजिस्टर जो मेजर पार्ट होता है project management डॉक्यूमेंट्स का, उसको हमें सामने रखना होगा कि किस कोई Stakeholders की वजह से कोई रिस्क की प्लानिंग में प्रॉब्लम तो नहीं है, या वो स्टेक कौन कौन से Stakeholders इन्वॉल्व हैं, क्या उनकी टॉलरेंस थ्रेशोल्ड या जो रिस्क के हवाले से उनके उन उन Stakeholders की जो रिक्वायरमेंट्स हैं कहीं उनमें कोई टॉलरेंस है या उनके थ्रेशोल्ड्स हैं या की Stakeholders की बात हो रही है। तो अगर वहां पर कोई भी ऐसी चीज हो उन स्टेक होल्डर को लेके उनकी इन्वॉल्वमेंट को, उनकी जो इन्फ्लुएंस है या उनकी कोई पावर है उनको लेके कोई रिस्क है, तो वो हमें यहाँ प्लानिंग में मेंशन करनी होगी। प्लान को क्रिएट करने के लिए हमारे पास जो है वो तीन बेसिकली मेथड्स हैं जिनको हम यूटिलाइज करेंगे, एक्सपर्ट जजमेंट, डाटा एनालिसिस और मीटिंग। इसके बेस पर हम क्या करेंगे, प्लान क्रिएट कर देंगे। डाटा एनालिसिस में हम क्या करते हैं कि analysis to determine risk appetites of the stakeholders, यानी हमें बेसिकली जो Stakeholders को लेके, यानी जो की Stakeholders होंगे या जो हमने आइडेंटिफाइड किए हैं लिस्ट ऑफ Stakeholders से, स्टेक होल्डर रजिस्टर से, जो जो Stakeholders आपको ऐसा ऐसा जो रिस्क रजिस्टर में मेंशन है उसको आपने देखना होगा, या उनके एपेटाइट्स या उनकी जो रिक्वायरमेंट्स के थ्रेशोल्ड्स होंगे वो देखने होंगे। स्पेशली जो की Stakeholders होंगे या मेजर Stakeholders होंगे उनको आपने जरूर उनको मेंशन करना होगा। जैसे एक Stakeholders की एग्जांपल ले लें यहाँ पर कि सप्लायर है एक प्रोजेक्ट के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट रोल आपके सप्लायर का होता है, यानी आपको जहां पर भी कोई प्रोजेक्ट आप कर रहे हैं तो मटेरियल सबसे इंपॉर्टेंट होता है, और मटेरियल के साथ साथ आपको दूसरी चीजें भी देखनी है। यहाँ पर एक एग्जांपल जैसे हम देख रहे हैं, सप्लायर जो है वो किस तरह से आप लेके चल सकते हैं उसको, वो कितना का आप रिस्क उसका ले सकते हैं, क्या उसकी कोई बाउंड्रीज है या उसको हम टाइम लिमिट दे सकते हैं, या हमने उसके साथ कोई एग्रीमेंट ऐसा किया हुआ है उसके अंदर कहीं तो ऐसा रिस्क नहीं है। तो उसको उस उसके डाटा को लेके जो एग्रीमेंट्स हुए हैं उन डाटा को लेके आपने एनालिसिस करना है, क्या हमारी टाइमलाइन जो सप्लायर के साथ हमने डिफाइन की हुई है वो एक्चुअल जो हमारे प्रोजेक्ट की प्लानिंग है उससे मैच कर रही है जो सप्लाई हमें मिलने वाली है। तो क्या अगर वहां उसमें कोई रिस्क है तो हमें वो जरूर प्लानिंग में मेंशन करनी चाहिए, और उसके हवाले से कोई अजम्पशन अब अगर हमने की हुई है उसको भी हमने रखनी है कि हमने अज्यूम किया हुआ है कि ये पार्ट हमें बाहर से आना था, अब्रॉड से हमें कहीं से भी यूएस से चाइना से कहीं से भी आना था, तो वो क्या एस्पेक्ट है कि वो डिले हो जाएगा, कहीं कस्टम डिले, कस्टम की वजह से डिले तो नहीं होगा या कहीं ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं है, तो डेफिनेट हमें वो उसकी अजम्पशन को देखना होगा। इसके नतीजे में हमें एक Risk Management प्लान क्रिएट होता है। इस प्रोसेस में Risk Management प्लान क्या है बेसिकली, यानी इसके अंदर हम क्या करते हैं।
एक बात है,
जी आतिफ।
ये अजम्पशंस में हमने जैसे अ,
जी जी।
थर्ड पार्टी है के पास और सप्लायर है, तो इसके में पेमेंट
हम्म हम्म क्या आपकी आवाज कट गई है?
पेमेंट
पेमेंट
पेमेंट भी कंसीडर करनी पड़ेगी।
डेफिनेट करनी पड़ेगी। वही चीज हमें जरूर देखनी है कि हमारी जो सप्लाई, हमने क्वेश्चन भी अटेम्प्ट किया हुआ होगा इस तरह का एक आधा, कि हमें वो देखना होगा कि रिलीज पेमेंट उसके हवाले से हमें उस हवाले से रखी है कि नहीं रखी। अगर रखी है तो सप्लायर को क्या टाइम पे वो हमें मिलेगा, पार्ट हमें मिल जाएगा, उसके ऊपर क्या क्या रिस्क हैं वो हमें देखने होंगे। Risk Management प्लान में हमें कुछ एलिमेंट्स देखने हैं जी। ठीक हो गया आतिफ, कोई और है कोई क्वेश्चन?
ठीक है, नहीं ठीक।
ओके, यानी Risk Management प्लान में हमें क्या करना है, मेथोडोलॉजीज देखनी होगी, stakeholder stakeholder risk appetites, probability impacts matrix हैं, रिपोर्टिंग फॉर्मेट्स कैसे होंगे, ट्रैकिंग है, definitions of risk probability and impacts हैं, risk strategy, risk categories, roles and responsibilities, funding requirements हैं या फंडिंग्स हैं रिस्क रिस्क के हवाले से, टाइमिंग, ये सारी की सारी चीजें एलिमेंट्स जितने भी हैं ये बेसिकली रिस्क ट्रिगर हैं। तो इनको आप ये कह सकते हैं कि आपकी मेथोडोलॉजी भी रिस्क आप डेफिनेट कर सकते, आप अपने एक, एक ऐसा जो है वो प्लान आप या प्रोजेक्ट के ऊपर फेज आपने ऐसा करना है जो कि एजाइल को करना था, आपने वाटरफॉल चूज कर लिया, या आपने वाटरफॉल करना था एजाइल चूज कर लिया आपने, यानी अप्रोप्रिएट मेथोडोलॉजी आपने यूज नहीं की, टाइमिंग नहीं ठीक, स्टेक होल्डर जो एपिटाइट्स हैं यानी उनको आपने नहीं मद्देनजर रखा या सामने नहीं रखा, और प्रोबेबिलिटी इंपैक्ट्स को आपने मैट्रिक्स नहीं क्रिएट किया या आपने उनको कैलकुलेट नहीं किया, तो ये चीजें रिपोर्टिंग फॉर्मेट आपकी बेटर नहीं है, आप उसको सही तरीके से टेम्पलेट्स नहीं बना पा रहे, ट्रैकिंग आपने सी, ये सारे के सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं ये बेसिकली रिस्क ट्रिगर होंगे। यानी ट्रिगर जहां से भी रिस्क को हम देख सकते हैं कि रूट कॉज क्या है वो इन कैटेगरी से हमें मिल सकता है। ये नॉट लिमिटेड है, बल्कि आपको एक हिंट दिया गया या कुछ ना कुछ आइडियाज दिए गए हैं। इसके अलावा जो रूट कॉज हैं कोई और भी बन सकते हैं प्रोजेक्ट्स के ऊपर। Risk Management प्लान में यानी हमें क्या risk strategy describe the general approach of the managing risk on the project, methodology क्या होगी, approaches, tools and data source that will be used, यानी कौन सी मेथोडोलॉजी अप्रोचेज हैं आपकी जो हमने तीनों किस्म के अप्रोच यूज की हुई हैं, roles and responsibility, who will do what, यानी कौन सी चीज कौन बंदा करेगा, फंडिंग क्या है, identify the fund needs, perform activities related to project risk management, यानी ये फंड इटसेल्फ रिस्क को मैनेज करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में उसको भी आ, हमें एक स्पेशल फंड एलोकेट किया जाता है जो कि हमें प्रोजेक्ट के रिस्क को कैलकुलेट करके या उसको मैनेज करते हैं हम। तो इसलिए हर जो क्रिटिकल प्रोजेक्ट्स होते हैं उसके ऊपर एक रिस्क मैनेजर मस्ट होता है जो कि सारी की सारी चीजों को देख रहा होता है, सारे के सारे असेसमेंट कर रहा होता है कि इस वजह से रिस्क है, क्या वो अजम्पशन में मेंशन था कि नहीं था, अगर नहीं था तो ये लिखना है, या रिस्क रजिस्टर में मेंशन है कि नहीं है, या आइडेंटिफाई हुआ है कि नहीं हुआ। अगर आइडेंटिफाई नहीं हुआ तो अभी आइडेंटिफाई करना है और उसको कैलकुलेशन करनी है, उसके साथ जो रिलेट चीजें हैं, कास्ट है, स्केड्यूल है या स्कोप है या कोई रिसोर्स है, उसके हवाले से देखना है तो वो हमें जरूर उसको ऐड करना चाहिए, उसके अंदर रिव्यू करके उसके चेंज कर लेना चाहिए। क्योंकि अभी हम प्लानिंग में है, इस वजह से हम अभी चेंज कर सकते हैं, लेकिन लेटर ऑन एग्जीक्यूशन के टाइम पे अगर कोई रिस्क आइडेंटिफाई हुआ है तो डेफिनेट उसको भी हम अपडेट करेंगे और चेंज रिक्वेस्ट के थ्रू करेंगे। Timing, when and how often risk management process will be done, यानी वही बात आ गई कि किस वक्त हम Risk Management प्रोसेस जो है वो या Risk Management का प्रोसेस कब करेंगे हम और कौन करेगा, किस वक्त करेंगे, वो सारे के सारे इसके अंदर Risk Management प्लान में मेंशन होगी। यानी ऑनर कौन होगा या कब करेगा वो ऑनर। रिस्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर, जैसे हमने वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाया, रिसोर्स ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाया, ऑर्गेनाइजेशनल ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाया, इसी तरह से रिस्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर भी होगा। यानी रिस्क मैनेजर क्या करेगा, एक रिस्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर क्रिएट करेगा जो कि किसी कैटेगराइज कैटेगराइजेशन पर होगा, यानी कैटेगराइज कर देगा, टेक्निकली है, एक्सटर्नल है या ऑर्गेनाइजेशनल है, project management रिस्क है, प्रोजेक्ट्स के हवाले से उसको सब डिवाइड कर देगा कि ये रिस्क इससे रिलेट करते हैं। वो हो सकता है फंक्शन वाइज भी हो, वो हो सकता है किसी और बेस पर भी वो कैटेगराइज कर सकता है। तो वो बेसिकली हमें बताएगा कि ये ये रिस्क हैपन हो सकते हैं प्रोजेक्ट्स के ऊपर। अब लेट से कोई एक प्रोजेक्ट है सॉफ्टवेयर का, दूसरा प्रोजेक्ट है कंस्ट्रक्शन का, या तीसरा प्रोजेक्ट है इंप्लीमेंटेशन का, तो तीनों के तीनों डिफरेंट हैं। अब उनमें कौन कौन से फंक्शन इन्वॉल्व हैं उन प्रोजेक्ट्स के ऊपर, उसी बेस पर हम उनको कैटेगराइज कर देंगे। इस तरह से हम इसको कहते हैं risk breakdown structure. Risk breakdown structure में जैसे यहाँ एग्जांपल भी दी गई है, टेक्निकल रिस्क है, रिक्वायरमेंट्स हैं, टेक्नोलॉजी है, कंप्लेक्सिटी एंड इंटरफेस हो गया, परफॉर्मेंस एंड रिलायबिलिटी होगी और क्वालिटी होगी, ये टेक्निकल रिस्क हो गए। एक्सटर्नल में हमने क्या है, सब कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, सप्लायर्स हैं, रेगुलेटरी है, मार्केट, कस्टमर हो गया, वेदर हो गया, ये एक्सटर्नल है रिस्क जो प्रोजेक्ट के ऊपर आ सकते हैं। उसके अलावा ऑर्गेनाइजेशनल क्या से हैं, प्रोजेक्ट डिपेंडेंसीज हैं, रिसोर्सेज हैं, फंडिंग है और प्रायोरिटाइजेशन है। ये कुछ रिस्क हम ले सकते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन के हो सकते हैं। Project management क्या है, estimating, planning, controlling and communication, ये इनकी कुछ एग्जांपल दी गई हैं, ये लिमिटेड नहीं है, इसके अलावा भी आप एक्सटेंड करते जा सकते हैं।
अगर आप देखें तो यहाँ पर एक और स्लाइड भी मेंशन की गई है मजीद डिटेल के लिए। जैसे यहाँ पर हम टेक्निकल रिस्क की बात करें तो उसके अंदर स्कोप डेफिनेशन है, रिक्वायरमेंट डेफिनेशन है, एस्टिमेट, अजम्पशन है, कंस्ट्रेंट्स हैं, टेक्निकल प्रोसेसेस हैं, टेक्नोलॉजी है, टेक्निकल इंटरफेसेस हैं और एटसेट्रा। यानी ये एक लिस्ट की एक रिस्क की एक लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी का सब डिवीजन उसका जो लेवल होगा, लेवल टू, जैसे हमने डब्ल्यू एस के लेवल बनाए थे, डब्ल्यू बी एस के लेवल, इसी तरह से आर बी एस के भी लेवल होंगे, लेवल जीरो है, लेवल वन, लेवल टू, तो हम उनको उसी तरह से डिवाइड करते जाएंगे, सब डिवाइड करेंगे। तो हमने उनको भी डिकम्पोज किया, जैसे डब्ल्यू बी एस को, इनको भी हम डिकम्पोज करेंगे ताकि हमें आसानी से पता चल सके कि ये रिस्क ट्रिगर करेगा कि नहीं करेगा। तो हमें जब इनको इस तरह से हम रिस्क को लेके प्रोजेक्ट के ऊपर चलते हैं तो हमें डेफिनेट हर चीज, हर कंपोनेंट पे, और इसको हम मैच करते हैं बाज़ दफा डब्ल्यू बी एस के साथ भी कि क्या हमें इस लिस्ट को जो हमने क्रिएट किया डब्ल्यू बी एस के साथ मैच करने से कोई ऐसी चीज तो नहीं है प्रोजेक्ट के ऊपर हमारी जो हमसे मिस हो रही हो, जिसको हमने ट्रिगर ना देखा हो या जिसका ट्रिगर हमने ना देखा हो प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क के लिए, तो उसको भी हम कंसीडर कर लेते हैं। प्रोबेबिलिटी इंपैक्ट्स जैसे हमने पिछले लेक्चर में भी डिस्कस किया था, अगर हम देखें तो यहां पर देखें, अगर हमने Qualitative Analysis में स्पेशली जैसे हम उसकी क्वालिटी देखते हैं या Qualitative Analysis करते हैं, तो हमने, मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था कि हम उसको हाई स्केल में कन्वर्ट करते हैं, जैसे very high, high, medium, low, very low और निल। उसकी अगर हम प्रोबेबिलिटी देखें तो ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है कि हमने वो किस तरह का स्केल बनाया है। ये आपको एक एग्जांपल दी गई है और आप खुद ऑर्गेनाइजेशन में डिपेंड करता है प्रोजेक्ट के ऊपर, इसको वेरी कर सकते हैं। नॉर्मली एक एग्जांपल के तौर पर अगर हम देखें तो यहाँ स्केल बताया गया जैसे वेरी हाई का, यानी ग्रेटर देन सेवनटीन, सेवेंटी अगर प्रोबेबिलिटी हो तो हम कंसीडर करते हैं कि ये वेरी हाई है। जैसे एग्जांपल के तौर पर आपको ये देखना है कि प्रोजेक्ट के ऊपर एक एक्टिविटी परफॉर्म, आप उसकी प्लानिंग कर रहे हैं या उसका स्केड्यूल देख रहे हैं, आपको लगता है वो एक्टिविटी के 80% चांसेस हैं कि वो डिले हो जाएगी, आपको ये लगता है, तो वो मोर देन 70% है, यानी वो जो चांसेस आपको लग रहे हैं या प्रोबेबिलिटी लग रही है वो मोर देन 70% है, यानी 80% है। इसका मतलब है कि वो हाई कैटेगरी में, वेरी हाई कैटेगरी में आएगी। और वो टाइमिंग जो है वो 6 मंथ की है, और वो ये भी देखा जा रहा है कि डिले उसका जो है वो मोर देन 6 मंथ का है। और कास्ट इंपैक्ट जो पड़ रहा है वो हमने बताया, यानी हमने जो इंपैक्ट की बताया बात की थी वो बेसिकली हमने टाइम, क्वालिटी और कास्ट और स्कोप को देखा था बाज़ दफा, तो स्कोप भी इंक्लूड होगा इसके अंदर। यहाँ तीन चीजें मेंशन की हैं, स्कोप भी इंक्लूड होगा डेफिनेट। हो सकता है इसकी वजह से, इस एक्टिविटी की वजह से वो दूसरी एक्टिविटी डिले हो रही हो या एक्सटेंड कर गया स्कोप का आपका, आपका इस वजह से उसको भी आपने मेंशन करना होगा। तो यहाँ इंपैक्ट्स की बात, यानी प्रोजेक्ट्स के ऊपर इंपैक्ट्स की बात की गई है, की गई है, तो प्रोबेबिलिटी के साथ इंपैक्ट को भी हमने देखना है। जैसे हमने प्रोबेबिलिटी और इम्पैक्ट्स को हमने सेवेरिटी में जो लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस भी किया था। तो यहाँ अगर वेरी हाई की एग्जांपल ली जाए, मोर देन 70% 6 मंथ, और इसकी जो कास्ट इंपैक्ट होगी, यानी कास्ट वाइज इंपैक्ट, ये टाइमिंग वाइज इंपैक्ट है, ये कास्ट वाइज, तो वो क्या होगा, ग्रेटर देन 5 मिलियन का यहाँ पर वो बताया गया है। तो यहाँ आपके, आपके प्रोजेक्ट पे वेरी कर सकता है और डिपेंड करता है आप किस तरह की आपने स्केलिंग बनानी है प्रोजेक्ट के ऊपर। तो ये हम आगे मजीद भी इसको देखेंगे। क्वालिटी वाइज क्या है, very significant impact on overall functionality पे इफेक्ट पड़ रहा है। तो ये इसका मतलब है कि क्वालिटी वाइज हमें फंक्शनैलिटी पर इफेक्ट पड़ रहा है कि जैसे हमने कहा था कि ये फंक्शनल, जैसे हमने क्वालिटी रिक्वायरमेंट में एक, एक एलिवेटर की एग्जांपल ली है या हमने ले, ले लें, अगर हम हम ये कहते हैं कि वन फ्लोर से लेकर सेकंड फ्लोर तक ये इसका फंक्शन ये होना चाहिए कि ये हमें वन मिनट से वन मिनट से 1.2 मिनट तक ये हमें मिलना चाहिए एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर में। तो डेफिनेट ये अगर हमने ये डिले कर दी एक्टिविटी या ये एक्टिविटी जिसके ऊपर हमने कास्ट भी मेंशन कर दी और ये इसकी प्रोबेबिलिटी हाई है, तो डेफिनेटली फंक्शनैलिटी पे इफेक्ट कर सकता है और वो हमें उस तरह की आउटपुट नहीं मिलेगी जो हम एलिवेटर से चाहते हैं। तो इस तरह की एक एग्जांपल आप ले सकते हैं, कोई और भी एग्जांपल प्रोजेक्ट के ऊपर हो सकती है। हाई की उसने बताया 51% से 70%, मीडियम 31% से 50%, लो 11% से 30%, वेरी लो 1% से 10% और नील जो है लेस देन 1% और इसके ऊपर नो चेंज है, नो चेंज, नो चेंज। तो ये एग्जांपल आपके लिए सेट की गई है। इस तरह की स्केलिंग या डेफिनेशंस जो होंगी प्रोबेबिलिटी इंपैक्ट्स की हर प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क मैनेजर या जो प्रोजेक्ट के ऊपर प्रोजेक्ट मैनेजर होता है, अगर वहां छोटा प्रोजेक्ट है तो सारे के सारे फंक्शन कौन कर रहा होता है, प्रोजेक्ट मैनेजर कर रहा होता है। तो प्रोजेक्ट मैनेजर एक स्केल क्रिएट कर देता है कि हम इस प्रोजेक्ट के ऊपर इस तरह को, इस तरह से रिस्क को लेके चलेंगे। जस्ट वेरिएबल है, बिल्कुल वेरिएबल है और ये आप खुद स्केल बना सकते हैं।
ये स्केल वेरिएबल है ना, प्रोबेबिलिटी।
आप यहां देखें, यहां पर वन स्केल यानी वन टू हंड्रेड तक स्केल को लिया गया है और यानी one, one, two, three, four, five, one percent, two percent. अब अगर यहां देखिए, दूसरा हमने ये कहा कि हम इस रिस्क को कैटेगराइज एक और अंदाज में भी कर सकते हैं। जैसे हमने बताया कि रिस्क दो टाइप के होंगे, थ्रेट्स भी होंगे, अपॉर्चुनिटीज भी होंगी। तो यहां पर जैसे मेंशन किया गया कि हम रिस्क को दूसरे स्केल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यहां पर देखा point one, point three, point seven, point nine, यानी पॉइंट्स की सूरत में आप स्केल बना दें, आपकी मर्जी है, चाहे आप 10 का स्केल बनाएं, 1 का स्केल बनाएं, पॉइंट वन का स्केल बनाएं, किसी भी टाइप का स्केल बना सकते हैं। यहाँ प्रोबेबिलिटी बताई गई है, यहाँ इंपैक्ट बताया गया है, यानी वर्टिकली आप प्रोबेबिलिटी रख दें, मेंशन करेंगे और इंपैक्ट यहाँ पर हमारा हॉरिजॉन्टली होगा। तो यहाँ अगर हम देखें तो हमारे पास एक स्केल क्रिएट होता है कि अगर लेट से रिस्क जो प्रोबेबिलिटी है किसी एक रिस्क की एक्टिविटी की वो वेरी लो है। और इसी तरह से वेरी लो का एक और स्केल बनाया हमने जो कि पॉइंट जीरो फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है और पॉइंट वन लो को। ये स्केल हम, हम हमारे ऊपर ही डिपेंड कर रहा है कि हम किस तरह बनाते हैं। हम दूसरी टाइप का भी एक स्केल देख लेंगे जो आपको कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी मजीद। तो यहाँ पर एक ये पिम्बुक में मेंशन किया गया, इसलिए यहाँ पर आपको भी शो किया गया है ताकि आपको इस अंदाज में भी पता चले। तो अगर हम इसको दोनों को मल्टीप्लाई करें, हमने ये देखा था कि जो सेवेरिटी है यानी रिस्क को कैलकुलेट करने की जो इक्वेशन थी हमारे पास R is equal to P into I थी, यानी प्रोबेबिलिटी इनटू इंपैक्ट। तो हम अगर पॉइंट वन टू पॉइंट जीरो फाइव करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट्स जो भी आता है वो हम इसमें मेंशन करेंगे। उसके अलावा पॉइंट थ्री को अगर हम पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करें तो जो रिजल्ट आता है वो इसमें मेंशन करेंगे। इस तरह से हम स्केल को इंक्रीज करते जाते हैं, जो जिसके हिसाब से रिजल्ट आता है हम स्केल बनाते जाते हैं और हमारे पास एक लास्ट वैल्यू बनती है पॉइंट एट और पॉइंट नाइन को मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास एक मजीद एक वैल्यू बनती है जिसको हमने यहाँ पर मेंशन किया है। तो ये हमारी एक, एक स्केल बन गया। और ये हमने कहा कि ये थ्रेट्स की सूरत में होगा कि अगर हमारे पास प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव यानी फिफ्टी परसेंट है और उसका इंपैक्ट जो है लो है, तो हम देखेंगे कि पॉइंट लो है पॉइंट वन और पॉइंट फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई के ये रिजल्ट आता है हमारे पास। तो ये इस वक्त हमारे पास थ्रेट्स की सूरत में ये रिजल्ट है। और अगर हमने इसको कलरिंग में मेंशन कर दिया कि अगर ये point five, point seven, point six, point four ये होगा तो इसका ये मतलब है हमने इसको रिप्रेजेंट करना है कि ये इतना सवेयर रिस्क नहीं है या इतना सवेयर थ्रेट नहीं है हमारे प्रोजेक्ट पर। मजीद अब अगर हमने वैल्यूज को कैटेगराइज कर दिया तो ये थोड़ा सा डार्कर हो गया है। हमने कहा कि अगर रिस्क पॉइंट फाइव यानी प्रोबेबिलिटी उसकी पॉइंट फाइव है और इसका पॉइंट फोर इंपैक्ट है तो हमारे पास पॉइंट फाइव पॉइंट ये इस कैटेगरी में आ रहा है। तो ये इसका मतलब है कि हमें हमने कहा कि ये प्रोजेक्ट के ऊपर थ्रेट जो है थोड़ा सा कंसिडरेबल है, यानी हमें देखना है इसकी कास्ट पे इफेक्ट पड़ सकती है या स्केड्यूल पे इफेक्ट पड़ सकता है या क्वालिटी पे इफेक्ट पड़ सकता है, स्कोप पे इफेक्ट पड़ सकता है। तो इसका ये मतलब है कि हमें इनको कंसीडर करना है, इन वैल्यूज को हमने देखा। उसके बाद एक डार्कर वैल्यू है उसको भी हमने देखा। सिमिलर केस जैसे हम थ्रेट्स में देख रहे हैं अपॉर्चुनिटी में भी सेम देखते हैं। तो इसका यह मतलब है कि रिस्क को कैलकुलेशन करने के लिए हमें ये मैट्रिक्स क्रिएट करना होगा या जिसको हम कहते हैं कि एक स्केल क्रिएट करना होगा, और हम उस स्केल के हिसाब से पूरे प्रोजेक्ट को रिस्क को लेके चलते हैं। इसके लिए आपको एक मजीद आसान एक स्केल यहाँ पर भी मेंशन कर दिया गया है। जैसे हम यहाँ देखते हैं थ्रेट्स की अपॉर्चुनिटी की सूरत में या एक आसान स्केल बताया गया वन टू टेन का स्केल है यहाँ पर। अगर हम देखें कि हमारे पास यहाँ इसकी एक जो लेजेंड्स हैं वो भी बताए गए हैं। हमने स्केल किया कि जो Qualitative Analysis में हमने कहा कि जो वेरी लो होगा यानी अगर वो लाइट ग्रीन में आएगा जिसका रिजल्ट जब हम कैलकुलेट करेंगे सेवेरिटी को तो हम कहेंगे वेरी लो होगा और लो होगा। इनकी इंटरप्रिटेशन भी हम लिखेंगे प्लानिंग में कि अगर इस टाइप का रिस्क होगा तो उसकी प्लानिंग क्या होगी, इस टाइप के कलरिंग में रिस्क आएगा मीडियम तो उसकी प्लानिंग, यानी इसकी इंटरप्रिटेशन भी हम रिस्क रजिस्टर में लेटर ऑन मेंशन करेंगे। लेकिन स्केल हमने क्या करना है, प्लानिंग में मेंशन कर देना है, यानी Risk Management प्लान में हम स्केल मेंशन कर देंगे, उसकी इंटरप्रिटेशन हम रिस्क रजिस्टर में मेंशन कर देंगे। और पॉसिबल है कि प्लान में भी आप मेंशन कर सकते हैं कि इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, आप डिटेल दे सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यानी अगर आप देखें यहाँ पर कि हमारे पास वेरी लो की कैटेगरी है, हमने एक बता दिया कि ये ये रिस्क जो होंगे ये हमारे वेरी लो में आएंगे, लो में आएंगे, मीडियम में है, हाई में है, और मीडियम हाई में है और हाई में फिर वेरी हाई में। इसी अपॉर्चुनिटी की सूरत में भी सेम होगा और थ्रेट्स की सूरत में भी सेम होगा। यानी अगर कोई रिस्क पॉजिटिव है तो हमें कोशिश ये करनी है कि उसको इंक्रीज किया जाए, यानी अपॉर्चुनिटीज को इंक्रीज किया जाए, एस्केलेट किया जाए, या उसकी जो सेवेरिटी है वो बढ़ाई जाए, उस रिस्क को इंक्रीज किया जाए। जबकि थ्रेट्स की सूरत में जिसकी सेवेरिटी ज्यादा होगी हमें ये कोशिश करनी होगी उसको डिक्रीज किया जाए। अपॉर्चुनिटी की सूरत में इंक्रीज और थ्रेट्स की सूरत में डिक्रीज करना होगा। ये स्केल सेम सेम है। लेट्स से जैसे मैंने बताया कि अगर एक एक्टिविटी पे रिस्क है, आप असेसमेंट आपने की कि आपने देखा कि मुझे लगता है या हमारा एक्सपीरियंस है ये 50% या इसकी वैल्यू जो है वो 5 है, इसका प्रोबेबिलिटी है 50% है, कंसीडर कर रहे हैं हम, और उसकी वैल्यू 5 बनी है, और इसका इंपैक्ट अगर ये हैपन होता है तो इसका इंपैक्ट जो है वो आ, मेरे हिसाब से वो 4 है, ठीक हो गया, कास्ट वाइज या कुछ भी कोई इंपैक्ट है वो 4 है, तो मैं ये कहता हूं कि 5 इंटू फोर ट्वेंटी है। अब ये इस लाइन में हमारे पास आ रहा है जो कि मीडियम बनता है, इसका मतलब है कि ये मीडियम रिस्क है और उसकी जो स्ट्रेटेजी मीडियम रिस्क को लेके करनी है हमने, वो हमने प्लान किया होगा, हम डायरेक्टली उसको इंप्लीमेंट कर देंगे अगर वो रिस्क हैपन हुआ। अगर ना हुआ रिस्क हैपन तो इसका मतलब है कि हमने कोशिश तो यही करनी है कि उसको मिटिगेट करें, या हमने कोशिश यही करनी है कि उसको एलिमिनेट किया जाए। तो अगर नहीं कर सकते तो ठीक है, अगर वो रिस्क नेचुरली हैपन नहीं हुआ तो आपकी जो जो आपने कंटीजेंसी रिजर्व लगाए होंगे वो सेव हो जाएंगे, वरना जो आपने कंटीजेंसी रिजर्व उसकी प्लानिंग के साथ आपने मेंशन किए होंगे वो आपने यूटिलाइज करके उस रिस्क को कंप्लीट कर लेना है, यानी उसको इंप्लीमेंट कर देना है आपने। इसी तरह से अगर आप ऊपर जाएंगे, येलो कलर है, फिर आपके पास रेडिश कुछ कलर है, और कुछ एक आपके पास एक और मोर जो ग्राटर डार्कर रेड है वो आपके पास है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि आप खुद हर ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर आप एक कुछ स्केल बना सकते हैं, 1 टू 10 भी बना सकते हैं, 10 टू 100, 10 20 इस तरह से भी आप बना सकते हैं 10 का स्केल।
पॉइंट्स का स्केल भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आप रिस्क को लेके आप एक स्केल क्रिएट करेंगे और इस तरह से उसको डिटरमाइन करेंगे किस टाइप का रिस्क और कितना उसके अंदर प्रोबेबिलिटी या इंपैक्ट है, या आप कह सकते हैं सेवेरिटी है ओवरऑल। यहाँ पर एक Risk Management प्लान का टेम्पलेट भी मेंशन किया गया है। इसके अंदर आपको क्या करना है, फ्रीक्वेंसी एंड टाइमिंग क्या होगी, determine the frequency of conducting formal risk risk management activities and timing of the any specific activities. तो आपने यहाँ पर मेंशन करना होगा। यहाँ पर स्टेक होल्डर रिस्क टॉलरेंस क्या है और उसको भी हमने जैसे मेंशन किया पहले उस हिसाब से करेंगे। रिस्क ट्रैकिंग ऑडिट, यानी कब कब हम रिस्क को ट्रैक करते रहेंगे और उसका ऑडिट भी होगा, जो हमारी टीम Risk Management की होगी वो करेगी। स्ट्रेटेजी क्या होगी, यानी किस तरह से हम मैनेज करेंगे, जनरल अप्रोच क्या होगी हमारी, यानी हम जो प्लानिंग किया क्या उसको डायरेक्टली इंप्लीमेंट करना होगा या अल्टरनेटिव वेज देखने होंगे, या हमें उसको कोशिश करनी होगी कि मैक्सिमम उसकी जो है वो इंश्योरेंस ली जाए, कौन सी हम जो अप्रोच होगी मैक्सिमम यूज करेंगे। Methodology, describe the methodology approach risk management, this includes any tool, approach, data source that will be use. हमें कोई भी मेथोडोलॉजी यूज कर सकते हैं जो कि हम रिस्क को लेके प्रोजेक्ट के ऊपर यूज करेंगे। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, किसका कौन है रोल्स, यानी प्रोजेक्ट मैनेजर का रोल क्या होगा या रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्क को लेके, यानी रिस्क के हवाले से ऑनर कौन है या इफेक्ट किसके ऊपर हो रहा है, कौन सा डिपार्टमेंट है, कौन सा फंक्शन है, वो हम देखेंगे। रिस्क कैटेगरीज, यानी हमने किस कितनी किस्म के कैटेगरी बनाई है वो यहाँ मेंशन की जाएंगी। Risk Management फंडिंग होगी कि इस रिस्क को कंप्लीट थ्रू आउट मैनेज करने के लिए उसको कितना उसके ऊपर हमने फंड रखा हुआ है। यानी एक तो होगा जो कंटीजेंसी रिजर्व का फंड होगा वो प्रोजेक्ट के ऊपर होगा, एक होगा रिस्क को मैनेज करने के लिए थ्रू आउट, यानी उसकी मैन पावर हो गई, उसको मिटिगेट करने के लिए जो हमने जो एफर्ट्स करनी है या कोई एक्स्ट्रा मटेरियल आपको रिक्वायर्ड है उसको मिटिगेट करने के लिए, तो वो Risk Management में आएगा। उसके लिए जो फंड हमें रिक्वायर्ड होंगे वो यहां पर मेंशन कर दिए जाएंगे। कंटीजेंसी प्रोटोकॉल्स कौन कौन से होंगे, यानी किस तरह से आप कंटीजेंसी रिजर्व को आप यूटिलाइज करेंगे या उनको प्रोजेक्ट के ऊपर इंप्लीमेंट यानी यूज करने का मेथड क्या होगा, उसके प्रोटोकॉल्स कौन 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 से होंगे वो भी आप मेंशन करेंगे। सिंपल ये एक टेम्पलेट है, इसके हवाले से यानी बताया गया आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में ये टेम्पलेट वेरी कर सकते हैं, यानी आप इसको अल्टर कर सकते हैं या आप अपने हिसाब से कोई टेम्पलेट भी रिकमेंड कर सकते हैं। इस तरह से Risk Management यानी टेम्पलेट में Risk Management प्लान में आपने ये भी डेफिनेशंस जो होंगी, ये प्रोबेबिलिटी की और इम्पैक्ट्स की जो डेफिनेशंस होंगी वो आपने मेंशन कर देनी होगी। लेट्स से यहाँ पर आप रिस्क की जो है प्रोबेबिलिटी किस टाइप में रखेंगे, जैसे वेरी हाई है, हाई है, मीडियम है, लो है, वेरी लो है। बाज़ दफा आप ये तीन कैटेगरी भी बना सकते हैं, हाई, मीडियम, लो, ये तीन कैटेगरी, यानी वेरी हाई और वेरी लो को आप कंसिडर नहीं करते, तो इसकी इंटरप्रिटेशन भी आप देंगे। There is 80% probability are higher than that event will occur, यानी अगर वेरी हाई को हम उस वक्त कंसिडर करेंगे जब प्रोबेबिलिटी 80% होगी। आपकी इंटरप्रिटेशन 90% भी हो सकती है प्रोजेक्ट के ऊपर, इससे इफेक्ट नहीं होगा। बाज़ ऑर्गेनाइजेशन 70% को कहती हैं कि 70% अगर प्रोबेबिलिटी होगी तो हम वेरी हाई कंसिडर करेंगे। कोई कहता है कि 90% होगी तो हम वेरी हाई कंसिडर करेंगे, इससे इफेक्ट नहीं पड़ता, उससे वैल्यू फिर आपकी इंक्रीज होती जाएगी। डेफिनेट आप जैसा स्केल बनाएंगे उसी हिसाब से वैल्यूज आ जाएंगी, चाहे वो आप 90% रखेंगे या किसी भी हवाले से रखेंगे, आपके हिसाब से वो उस तरह की प्लानिंग भी आप करेंगे। इस तरह इंपैक्ट की जो स्केलिंग होगी वो स्कोप, क्वालिटी और कास्ट होगी, वो यहाँ पर आप इंटरप्रिटेशन देंगे आप चारों को। इसका ये मतलब है कि इंपैक्ट्स आपका कोई एक लेवल हो सकता है, वो डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन किसको हाई लेवल रखती है, प्रायोरिटाइज करती है। कोई प्रोजेक्ट के ऊपर क्लाइंट ये कहता है कि मुझे क्वालिटी कास्ट से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रोजेक्ट के ऊपर, तो आप जो रिस्क कैलकुलेट करेंगे क्वालिटी के हिसाब से करेंगे। कोई क्लाइंट ये कह सकता है कि timing is more important than cost and quality, तो वहां पर आपको क्या टाइम टाइमिंग को कंसीडर करनी पड़ेगी। कोई क्लाइंट या एम्प्लॉयमेंट या सॉरी कस्टमर ये कहता है, या आपने अगर कोई प्रोजेक्ट जो खुद ऑर्गेनाइजेशन में करना है, आपने कहा है कि स्कोप इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पर तीनों चीजें अवॉइड करनी होगी। स्कोप का जो है वो हमें देखना होगा, इंपैक्ट उसके ऊपर कोई उसके ऊपर कितना परसेंट चांसेस हैं या उसकी कैलकुलेशन करनी होगी हमें कितना स्कोप। तो इस हवाले से आप कह सकते हैं कि यहाँ इंटरप्रिटेशन आपकी इंपैक्ट्स की यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे। ये भी टेम्पलेट्स के अंदर यानी जो हमने फॉर्मेट देखा है Risk Management प्लान का, उसके अंदर आपको मेंशन करना होगा। इसके बाद जब आप प्लानिंग कर लेते हैं तो आप थ्रू आउट जितने भी रिस्क होता है प्रोजेक्ट के ऊपर उनको आइडेंटिफाई करते हैं। दूसरा प्रोसेस है प्रोजेक्ट के Risk Management में। इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं कि identifying individual risk as well as sources of overall project risk and documenting their characteristics. तो हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। जैसे हमने प्रोजेक्ट के ऊपर Stakeholders को आइडेंटिफाई किया था, इसी तरह से वन बाय वन हम एक रिस्क रजिस्टर के थ्रू एक एक रिस्क जो है वो आइडेंटिफाई करेंगे प्रोजेक्ट के ऊपर और उनको हम लिस्ट करेंगे। उनके साथ हमने देखना होगा कि वो किस टाइप का रिस्क है और उसका ऑनर कौन है, वेरी हाई है, लो है, ओवरऑल सेवेरिटी क्या है, वो रिस्क रजिस्टर के अंदर मेंशन होगी। इसका जो बेनिफिट है यानी की benefit, documentation of existing individual risk, project risk and the sources overall risk. हमें पता चल जाता है कि प्रोजेक्ट के ऊपर इंडिविजुअल रिस्क कौन कौन से हैं और ये जो ओवरऑल प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क है वो कौन कौन से हैं। Brings together information so the project team can respond appropriately to, to identified risk. यानी जैसे जैसे जो आइडेंटिफाइड रिस्क होंगे आपकी टीम उसके ऊपर एक्शन लेगी या प्लान करेगी। ये डेफिनेट एक बहुत बड़ा प्रोसेस होता है प्रोजेक्ट के ऊपर। इसके जो सोर्सेज हैं या इसको जो आर्टिफैक्ट्स रिक्वायर्ड हैं, ओवरऑल कंप्लीट प्रोजेक्ट होता है, स्पेशली डॉक्यूमेंट्स और जो हमारे ऊपर जो एग्रीमेंट्स होते हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। जो आपके पास प्लानिंग ऑलरेडी मौजूद होती है उसकी बेस पर आप कर सकते हैं। इससे आपको कंफर्मेशन होगी कि ये रिस्क जो है प्रोजेक्ट के ऊपर अगर कोई इनमें से एक प्लान भी मिस होगा, जो यहाँ पर आर्टिफैक्ट्स मेंशन किए गए हैं जो project management प्लान में है, जैसे requirement management plan, schedule management plan, cost, quality, resource, risk, scope, schedule, cost, baseline, इसी तरह से यानी जो भी यहाँ पर प्लान मेंशन किए गए हैं, जो कंपोनेंट हैं project management प्लान के, एक भी अगर मिस होगा तो डेफिनेट आपको उसके बाद दोबारा रिस्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। अगर ये ऑलरेडी मौजूद हैं तो इसका मतलब है कि आपके रिस्क आइडेंटिफिकेशन के लिए एटलीस्ट क्राइटेरिया पूरा है। ये मिनिमम रिक्वायरमेंट होगी प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क को कैलकुलेट करने के लिए। और इसी तरह डॉक्यूमेंट्स की भी रिक्वायरमेंट होगी। हो सकता है अगर प्रोजेक्ट कॉम्प्लेक्स नहीं है, छोटा प्रोजेक्ट है, तो डेफिनेट उसकी ये डॉक्यूमेंट्स भी कम पड़ जाएंगे, यानी प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स भी कम होंगे और प्लानिंग भी कम होगी, उस हिसाब से होगा। अगर कॉम्प्लेक्स होगा तो उस हवाले से आपको वहां पर इनपुट्स मिलेंगी या उनकी जो आर्टिफैक्ट्स हैं रिक्वायर्ड होंगे। एग्रीमेंट्स इंपॉर्टेंट होंगे इसके अंदर, और ओपीए और जो प्रोक्योरमेंट डॉक्यूमेंटेशन है ये भी इंपॉर्टेंट होगी। ओपीए और ईएफ भी जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट हो गए रिस्क को कैलकुलेट करने के लिए या रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए। अगर हम मेथड्स को देखें तो हमारे पास कई जो मेथड्स हैं वो भी यूटिलाइज करते हैं हम, ताकि हम रिस्क रजिस्टर को क्रिएट कर सकें। और एक रिस्क रिपोर्ट भी हम जनरेट करते हैं। डिपेंड करता है कि हम किस प्रोजेक्ट के फेज में हैं, यानी प्रोजेक्ट के स्टेज पर हैं, आप इनिशिएटिंग में हैं, प्लानिंग में हैं, या सॉरी प्लानिंग में है या एग्जीक्यूशन में है या मॉनिटरिंग एंड Controllin में है। तो रिपोर्ट्स हम बेसिकली कहाँ मॉनिटरिंग एंड Controllin में क्रिएट करते हैं, और ये इससे इनपुट कौन सी कहाँ पर मिलती है हमें, ये रिपोर्ट जो जनरेट होती है वो रिस्क रजिस्टर में, रिस्क रजिस्टर से मिलती है, तो वहां पर हम आसानी से जो है वो ले सकते हैं। इसकी बेस पर हमें डॉक्यूमेंट्स भी कुछ update, assumption log, issue log, lesson register भी अब अपडेट कर सकते हैं। यही चीजें यहाँ पर भी मेंशन की हैं। वेरी इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वो प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, प्रोक्योरमेंट है, जिससे हम रिस्क को आइडेंटिफाई करेंगे। इनको डिटेल यहाँ पर कर दिया गया है, जैसे रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान है कि यहाँ पर हमें कौन कौन सी पर्टिकुलर जो रिस्क से रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव्स होंगे प्रोजेक्ट के, जो वो इंडिकेशन देंगे आपको या वो ट्रिगर बताएंगे कि इससे कोई ना कोई रिस्क हैपन हो सकता है। स्केड्यूल मैनेजमेंट प्लान उस हवाले से भी उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि किस तरह से कौन कौन से एरियाज हैं जो रिस्क को ट्रिगर कर सकते हैं, वो हमें रिक्वायरमेंट होंगी। ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हमें रिव्यू करने होंगे आइडेंटिफिकेशन के लिए, प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क को आइडेंटिफिकेशन के लिए। जैसे अजम्पशन लॉग है, cost estimate, duration estimates, issue log, lesson register. ये लेसन रजिस्टर भी हम जैसे ही क्रिएट करते हैं तो एग्जीक्यूशन में ये क्रिएट किया जाता है, तो उस वक्त हमें दोबारा जो है वो हम इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर हमने हमारे पास कहीं ओपीएस की सूरत में अगर लेसन रजिस्टर है तो वो हम उसको भी यूटिलाइज कर सकते हैं रिस्क के ऊपर, इस करंट प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए। रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंटेशन है, रिसोर्स रिक्वायरमेंट्स हैं, स्टेक होल्डर रजिस्टर है, तो ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो है प्रोजेक्ट के ऊपर ये हम यूटिलाइज करते हैं ताकि हम आइडेंटिफाई कर सकें। यहाँ पर जैसे मेंशन किया गया इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है agreements. If the project requires external procurement or resources, the agreements may have, may have information such as milestone dates, contract type, acceptance criteria, award, awards and penalties that can present threats or opportunities. यानी ये हमें कुछ ना कुछ क्राइटेरिया दे सकता है जो अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है और थ्रेट भी हो सकता है। ये सारे एस्पेक्ट हमें दोनों किस्म के रिस्क देंगे। एग्रीमेंट्स में agreements and contractual obligation would have a significant bearing on the risk to project to a project as non-compliance or fulfillment of such obligations could seriously impact on the project outcome. तो ये हमें डेफिनेट ये इम्पैक्ट कर सकते हैं जो एग्रीमेंट्स हैं। प्रोक्योरमेंट डॉक्यूमेंटेशन डेफिनेट आपको ये करेंगे, इम्पैक्ट करेंगे कि आपने किस तरह से सर्विसेज या रिजल्ट्स एक्सटर्नल हैं ऑर्गेनाइजेशन के या इंटरनल हैं, या आपने हायरिंग की है या नहीं की, या हो सकता है हो सकता है कि आपने रेंटिंग की हो कोई एक्टिविटी, जो आपने जो मटेरियल रेंट किया हो या इक्विपमेंट रेंट किया हो उसका कोई रिस्क है। प्रोक्योरमेंट से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंटेशन होगी वो भी आपको हेल्पफुल होगी आइडेंटिफाई रिस्क करने के लिए। आइडेंटिफिकेशन के लिए हमारे पास वही मेथड्स हैं, यानी expert judgement, data gathering, data analysis, interpersonal team skills और प्रॉम्प्ट लिस्ट। यहाँ पे एक नई लिस्ट आई है जो कि प्रॉम्प्ट लिस्ट होगी, उससे भी आपको ट्रिगर मिलेंगे कि कौन कौन से रिस्क जो है वो हैपन हो सकते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर। एक्सपर्ट जजमेंट आपको पता है कि हम अगर रिस्क रजिस्टर क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक्सपर्टीज नहीं है तो हम किसी से भी हम जो इनसाइट्स ले सकते हैं या हम उनसे उनकी जजमेंट ले सकते हैं या हम उनसे एक्सपर्टीज ले सकते हैं और रजिस्टर को क्रिएट कर सकते हैं। डाटा गैदरिंग, डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स से हम डाटा गैदरिंग करेंगे और डाटा गैदरिंग की टेक्निक्स हमने जो है वो काफ़ी सारी हमने यूज़ की हुई है ऑलरेडी डिफरेंट प्रोसेसेस में, जैसे ब्रेनस्टॉर्मिंग है, इंटरव्यूज है और चेकलिस्ट है। तो अगर लार्ज नंबर है तो उसके क्वेश्चनियर्स आप क्रिएट कर लेते हैं और फिर आप टिक करते जाते हैं कि ये ऐसा है, ये ऐसा है। तो लार्ज नंबर ऑफ जो रिस्पोंडेंट्स होते हैं या कैंडिडेट्स होते हैं या आपके टीम मेंबर्स हैं, उससे आपने डाटा गैदर करना है रिस्क के हवाले से, तो आप ये यूटिलाइज करते हैं। अगर स्मॉलर नंबर्स हैं तो आप इंटरव्यूज करते हैं, मीडियम नंबर्स के लिए आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं, न्यू आइडियाज जनरेट करते हैं, जिससे आप डाटा गैदर कर सकते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क के लिए। डाटा एनालिसिस, जैसे ही आप डाटा गैदर कर लेते हैं तो उसको एनालाइज करते हैं। उसके लिए आपको एक मेथड यूज किया जाता है जिसके अंदर हम रूट कॉज एनालिसिस होता है, यानी आप जो भी प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क आइडेंटिफाई कर चुके हैं या डाटा उसका ले चुके हैं तो उसको आपने उसका रूट कॉज भी देखना होगा कि ये identifying possible problem that may occur, back tracking to the cause and can determine the risk. यानी आप ये कह सकते हैं कि आपको लग रहा है कि रिस्क होगा, लेकिन उसकी रूट कॉज क्या है, वो किस जगह से ट्रिगर हो रहा है, वो आप आसानी से इस रूट कॉज एनालिसिस के जरिए आप ले सकते हैं। ये मेथड हम यूज करेंगे जैसे हम रिस्क आगे लेके चलेंगे अभी अपने स्लाइड्स में। अजम्पशन एंड कंस्ट्रेंट एनालिसिस भी करते हैं आप। अजम्पशन जो आपने ली थी हो सकता है इनएक्यूरेट हो और आपको थ्रेट्स दे सकती हो, और बाज़ दफा वही कंस्ट्रेंट या अजम्पशन जो होंगी जो आपने बेहतर तरीके से ली थी और वो हो सकता है कि आपको कहीं एक एक्टिविटी पे रिलैक्स कर दे और वो आपको बेटर अपॉर्चुनिटी दे सके ताकि आपका प्रोजेक्ट कॉस्ट वाइज या स्केड्यूल वाइज आपको कुछ ना कुछ रिलैक्स मिल सके और वो अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट हो जाए, जिससे कॉस्ट आपकी सेविंग होगी और ओवरऑल प्रोजेक्ट का रिस्क भी कम होगा। एक और मेथड है जिससे हम रिस्क का जो डाटा है वो एनालिसिस कर सकते हैं, जिसको हमने यूटिलाइज किया था Stakeholders में भी, जिसको हम, मैंने बताया था स्वाट एनालिसिस होता है। स्वाट एनालिसिस में बेसिकली हम क्या करते हैं, हम ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर यानी प्रोजेक्ट्स की जो वीकनेस है हमारे पास वो हम कलेक्ट करते हैं, उनको हम रखते हैं एक जगह पर। जो हमारी उस प्रोजेक्ट को लेकर स्ट्रेंथ है वो हम उनकी लिस्ट करते हैं, one two three three four five हमारे पास स्ट्रेंथ है। लेट्स से हमारे पास स्ट्रेंथ ये है कि क्वालिफाइड क्वालिफाइड जो हमारे टीम मेंबर्स हैं क्वालिफाइड है, स्किलफुल है, ये हमारी स्ट्रेंथ है। वीकनेस क्या है कि हमारी टाइम टाइम मैनेजमेंट वीकनेस है, जो project management है वीकनेस है, वो हमारी स्ट्रेंथ नहीं है, वो वीकनेस हो गई। थ्रेट्स कौन कौन से हैं वो अनलिस्ट करेंगे, अपॉर्चुनिटीज कौन कौन सी मिल रही हैं वो आप अपॉर्चुनिटी। तो हम क्या करते हैं बेसिकली अपनी वीकनेस को इंप्रूव करते हैं और स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करते हैं, और थ्रेट्स को हम एलिमिनेट करते हैं और अपॉर्चुनिटीज में कन्वर्ट करते हैं। तो इस तरह से हम एक स्वाट एनालिसिस करके भी हम आइडेंटिफाई करेंगे कि थ्रेट्स और वीकनेस को कैसे हम अपॉर्चुनिटीज और स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए हम बहुत सारे मेथड भी हैं वो यूटिलाइज करेंगे। स्वाट एनालिसिस में जैसे यहाँ पर मेंशन भी किया गया स्ट्रेंथ वीकनेस, यहाँ आपके लिए मजीद डिटेल दी गई है। डॉक्यूमेंट एनालिसिस भी कर सकते हैं, जैसे risk may be identify from the structured review of project documents including plans, assumption, constraint, previous project files, contracts, agreements and technical documentation. Uncertainty in project documents may be indicators of risk on the project. इसके अलावा आप मीटिंग्स और इंटरपर्सनल स्किल्स की आ, की हेल्प से भी आप क्या कर सकते हैं, रिस्क को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे आप एक फैसिलिटेशन देते हैं, कोई वर्कशॉप है एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर, तो आप देखते हैं कि उसके अंदर आप डिफरेंट ओपिनियंस लेते हैं, तो उस हवाले से भी आप जो है वो किसी भी रिस्क को आप ले सकते हैं, किसी भी ओपिनियन से भी आप देख सकते हैं कि इसकी ये ओपिनियन है, इससे ये मिल रहा है, तो आप उससे भी हेल्पफुल ले सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आउटपुट पे में रिस्क रजिस्टर क्रिएट होता है और रिपोर्ट क्रिएट होती है। इसको हम देखते हैं किस तरह से रजिस्टर होता है इसके ऊपर। A list of all identified risk used to track management of risk throughout the project life cycle. Responses may be determined in subsequent processes but are not captured in the risk register. अगर responses आपके किसी और प्रोसेसेस से हैं तो डेफिनेट वो नहीं होंगे, लेकिन ओवरऑल जो एक्शन होगा या रिस्पांस होगा या प्लान होगा वो हम रिस्क रजिस्टर में मेंशन कर देंगे। ये बेसिकली तमाम जितने भी रिस्क रजिस्टर रिस्क होते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर उनकी एक लिस्ट होती है, जैसे स्टेक होल्डर की लिस्ट थी, यहाँ पर एक मेंशन कर दिया गया एक रिस्क रजिस्टर। यहाँ जैसे बताया गया कि रिस्क रजिस्टर के तौर पर आपने एक वन टू थ्री डेट कौन सी है, वो रिस्क कब आपने आइडेंटिफाई किया है उसकी डेट होगी। रिस्क की कैटेगरी कौन सी है, यानी आपने वो टेक्निकल रिस्क है, मैनेजमेंट है, जो आपने इसके बनाई होगी कैटेगरीज उसके हवाले से उसका ग्रुपिंग मेंशन करेंगे। उसके बाद रिस्क डिस्क्रिप्शन होगी कि क्या टाइप है रिस्क की, किस टाइप का रिस्क है, फंडिंग से है, कास्ट से, यानी कौन सा रिस्क है या कौन सी एक्टिविटी का रिस्क है, वो डिस्क्रिप्शन आपने देना होगा। उसका रूट काज कौन सा है वो आपने देना, जो हमने रूट काज एनालिसिस से लेना है, यानी आपने ये कहा कि ये रिस्क हो सकता है और हो सकता है एक इंडिविजुअल एम्प्लॉय की वजह से हो सकता है, हो सकता है इंडिविजुअल एक्टिविटी की बेस पर ये रिस्क आ रहा है, तो उसका वो फंक्शन देखना होगा, उसका प्रोसेस देखना होगा कि वो रूट काज भी यहाँ मेंशन करेंगे। अगर आपको नहीं है पता इस टाइम पे जिस वक्त आप रिस्क रजिस्टर क्रिएट कर रहे हैं तो नो प्रॉब्लम, लेटर ऑन इसको अपडेट करेंगे हम। अगर यहाँ पर सिर्फ आप रिस्क की डिटेल्स यानी रिस्क डिस्क्रिप्शन भी डाल देंगे तो रिस्क रजिस्टर एटलीस्ट हमारे ऊपर, यानी हम बना रहे होंगे, रिस्क रजिस्टर हमने स्टार्ट कर दिया, तो लेटर ऑन हम इनको अपडेट कर सकते हैं अगर आपके पास अभी अवेलेबल रूट काज नहीं है तो। जैसे हमने वन मिनट की ब्रेक और उसके बाद दोबारा ज्वाइन करेंगे। जी, तो ज्वाइन करने दें, फिर उसके बाद जैसे हमने मेंशन किया प्लानिंग में कि हम सेवेरिटी को भी देखते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर, यानी हम कैलकुलेट करते हैं, वो रिस्क के रजिस्टर के अंदर मेंशन होगी। ओवरऑल सेवेरिटी क्या है रिस्क की, जैसे यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है कि रिस्क की सेवेरिटी यहाँ पर मेंशन है, वो डिपेंड कर रही है लाइकलीहुड, यानी यहाँ पर मेंशन किया गया लाइकलीहुड यानी अकरेंस, जो उसके चांसेस हैं, जो प्रोबेबिलिटी है उसकी वो कितनी है और उसके ऊपर पोटेंशियल इंपैक्ट कितना है वो कितना, उस हवाले से फिर हम टोटल सेवेरिटी को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर मेंशन कर दिया है, सेवेरिटी को भी मेंशन कर दिया गया है। इस तरह से आ, अभी एक जो है वो ज्वाइन नहीं किया, एहतिशाम ने ज्वाइन नहीं किया, एनीवे आई होप कि वो ज्वाइन कर लेगा। रिस्क ऑनर कौन है, यानी इस रिस्क को कौन ऑन कर रहा है, तो वो यहाँ मेंशन कर दिया जाएगा। प्रोजेक्ट मैनेजर है, स्पॉन्सर है, कौन है। हो सकता है कोई फंक्शनल मैनेजर भी हो, जैसे यहाँ पर मेंशन कर दिया गया कि फंक्शनल मैनेजर Risk Management है, वो भी हो सकता है। और इस तरह से हम क्या करते हैं कि रिस्क ऑनर को भी मेंशन करते हैं। यहाँ पर वही जो मैंने पहले बताया कि रिस्क का ट्रिगर क्या है, जो रूट काज से भी हमें पता चल जाएगा कि ये रिस्क ट्रिगर कहाँ से हो रहा है, तो हमें वहां पर कैटेगरी में यहाँ रिस्क ट्रिगर्स को भी मेंशन करना होगा, रिस्क रजिस्टर में वो मेंशन कर देंगे। और इसके अलावा अब यहाँ पर एक और कैटेगरी बताई गई है, पोटेंशियल रिस्क रिस्पॉन्स। जब हमने ये कैटेगराइज कर दिया है और रिस्क को हमने सेवेरिटी भी कैलकुलेट कर दी है, तो हमें ट्रिगर का भी पता है, तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हमारे पास प्लान हो तो हम इस रिस्क रजिस्टर को अपडेट करके प्लान भी बता देंगे कि ये रिस्क अगर हैपन होगा तो हमारा ये प्लान है, हम उसको डायरेक्टली एग्जीक्यूट कर देंगे। हमें ये पता, अगर हमने लेट से वन रिस्क में कैलकुलेट किया है कि सप्लायर जो है वो मटेरियल डिले करेगा, अगर विद इन दैट डेट जो हमने कैलकुलेट की हुई है उसके ऊपर अगर सप्लायर डिले करता है तो हमने यहाँ रिस्पांस मेंशन कर दिया होगा कि हम अल्टरनेटिव जो सप्लायर है उससे मटेरियल ले लेंगे। तो हमारे पास एक रिस्पांस प्लान क्रिएट होगा जो कि रिस्क रजिस्टर में मेंशन होगा। इसका मतलब है कि अगर ओवरऑल प्रोजेक्ट के रिस्क आप आइडेंटिफाई कर लें तो प्रोजेक्ट के ऊपर जो भी रिस्क होता है ऑलरेडी कैलकुलेटेड होता है, जो फोरसीन रिस्क होते हैं, आइडेंटिफाइड रिस्क होते हैं, उनके प्लान्स भी मेंशन होते हैं और वो प्लान डायरेक्टली आप इंप्लीमेंट करते हैं। और ये प्लान हम क्या करते हैं, प्लानिंग में ही कंप्लीट करते हैं। जैसे हम ये आइडेंटिफिकेशन करेंगे, Qualitative Analysis करेंगे, Quantitative Analysis करेंगे, उसके बाद हम प्लान भी क्रिएट करते हैं। तो वो हम सारे इंशाल्लाह देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड्स में। Risk report provide summary of information.
Provide summary of information about project risk and the overall risk exposure of the project with significant risk being highlighted. यानी हमें वो रिपोर्ट भी हम क्रिएट कर सकते हैं इस रिस्क रजिस्टर से, जो कि हमें मिलेगी कि इतने रिस्क हमने आइडेंटिफाई किए, इसका पोटेंशियल जो हाईएस्ट रिस्क है वो भी हम देख सकते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ रेड लाइन, रेड कैटेगरी में हमारे पास है हाई रिस्क है, और हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। ये जो स्केल हमने बनाया है इसके ऊपर वो हमारे पास लो, मीडियम और हाई है। इस वक्त हम अगर हम देखें तो हाई सेवेरिटी वाले रिस्क हैं, हम इनको देखेंगे कि ये, आ, जो है वो कितनी अमाउंट के रिस्क होंगे, यानी कास्ट वाइज हमें कितना पड़ रहे हैं ये, यानी उनका इम्पैक्ट स्केड्यूल वाइज क्या है, और वो हम देखेंगे। उस हवाले से हम ये कह सकते हैं, रिपोर्ट के अंदर मेंशन कर देंगे कि 1 2 3 4 5 रिस्क जो हैं ये हमारे ओवरऑल प्रोजेक्ट के इतने परसेंट कास्ट को जो हमने, अ, जो कंटीजेंसी रिजर्व रखे हैं वो बेसिकली इन्हीं बेसिस पर होते हैं, वो इतना परसेंटेज है उसकी जो वो लेके जाएंगे अगर वो हैपन हो गए तो। एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए, रिस्क बेसिकली फर्स्ट हमारी प्रायोरिटी यही होती है, या प्रोजेक्ट्स के ऊपर मोस्टली यही किया जाता है, जो एक्टिविटी क्रिटिकल पाथ पे होती है उसकी हम जो है, अ, Qualitative और Quantitative Analysis करते हैं। यानी जो मेजर एक्टिविटी क्रिटिकल पाथ पे होती हैं उनकी हम ज्यादा फोकस करते हैं, उनको हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इनसे कोई रिलेटेड तो रिस्क नहीं है, इनसे कोई स्टेक होल्डर रिलेटेड नहीं है, उसके ऊपर तो कोई रिस्क नहीं है, उसके एपिटाइट्स क्या हैं या उस रिस्क के जो थ्रेशोल्ड्स हैं वो, यानी उन एक्टिविटी के जो थ्रेशोल्ड है, जैसे हमारे पास, अ, एक्यूरेसी का सॉरी स्केड्यूल का थ्रेशोल्ड है, कास्ट का थ्रेशोल्ड है, और इसी तरह से स्कोप वाइज कैसी एक्टिविटी है वो, क्या वो इंक्रीज तो नहीं करेगा स्कोप वो एक्टिविटी को अगर रिस्क हो गया तो। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, क्रिटिकल पाथ पे जो जो एक्टिविटीज होती है प्रोजेक्ट के ऊपर उनके हम एनालिसिस करते हैं लेटर ऑन। अगर हमें वो क्रिटिकल पाथ पे नहीं है और आप देखते हैं नियर क्रिटिकल पाथ पे भी मेजर रिस्क है तब भी हम लेते हैं, अदरवाइज हमारी प्रायोरिटी यही होती है प्रोजेक्ट के ऊपर क्रिटिकल पाथ पे जो एक्टिविटीज हैं उनको हम उनकी सेवेरिटी को हाईलाइट करें और उनकी सेवेरिटी को कैलकुलेट किया जाए, उनकी लाइकलीहुड या जो पोटेंशियल इंपैक्ट है उनको कैलकुलेट किया जाए। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, जब हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं प्रोजेक्ट के ऊपर जो रिस्क होते हैं उनको हम एनालिसिस करते हैं। उनका एनालिसिस में जो फर्स्ट एनालिसिस होता है वो qualitative analysis. Qualitative analysis straight forward वही है जो हमने अभी कैलकुलेट किया है कि जो, अ, रिस्क या इंपैक्ट और प्रोबेबिलिटी जो हमने कैलकुलेट किया है, बेसिकली Qualitative Analysis इतना ही है कि आपने इतना आइडेंटिफाई करना है कि ये रिस्क हाई है कि लो है।
आपने उनकी कास्ट वाइज या जो क्वालिटी वाइज जो, जो एनालिसिस है वो क्वांटिटेटिव में आएगा, आपने उस लेवल पर नहीं जाना, जबकि बल्कि बस सिर्फ इतना रहना है कि ये किस कैटेगरी में जो आपने स्केल क्रिएट किया होगा उस वाले से आप उसकी प्रोबेबिलिटी या इम्पैक्ट को कैलकुलेट करेंगे। मेजर इनपुट्स इसमें प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स होंगे, यानी आप इनको लेके या प्लान जो आपने क्रिएट किया है अभी रिस्क के हवाले से वो आप अप फ्रंट रखेंगे और उससे आप जो है वो Qualitative Analysis करेंगे। और मैंने ये पहले बताया आपको जो मेजर चीज है Qualitative या Quantitative Analysis उस वक्त उन एक्टिविटीज का हम करते हैं या उन रिस्क का करते हैं जो क्रिटिकल पाथ पे एक्टिविटीज होती है मोस्टली। एक्सपर्ट जजमेंट अगर आप नहीं कर सकते खुद या आप इंसाइट लेना चाहते हैं तो Qualitative Analysis के लिए आप एक्सपर्ट हायर कर सकते हैं, उससे आप वो रिस्क को एनालिसिस करवा सकते हैं। डाटा गैदरिंग है, डाटा एनालिसिस है, इंटरपर्सनल टीम स्किल्स और रिस्क कैटेगराइजेशन, यानी ये हमें रिक्वायर्ड होंगी आप या कैटेगराइज करके आप उसका एनालिसिस कर सकते हैं। डाटा रिप्रेजेंटेशन होगी उसके बाद एनालिसिस में। ये कुछ चीजें हम जो डिस्कस करते हैं। डाटा गैदरिंग में हमारे पास इंटरव्यूज में भी use to gather assess probability impact of the identified risk. जो आइडेंटिफाइड, अब हम वर्ड यूज कर रहे हैं आइडेंटिफाइड, क्योंकि अभी हमने एक प्रोसेस कंप्लीट किया है आइडेंटिफिकेशन का रिस्क। इंटरपर्सनल स्किल्स में हमें definite as a project manager और मीटिंग और इंटरपर्सनल स्किल्स हमारी रिक्वायरमेंट होती है, जो कि हमें रिस्क वर्कशॉप या हमें जब मीटिंग हम प्रोडक्टिव मीटिंग करते हैं तो आइडेंटिफिकेशन हम रिस्क के ऊपर करते हैं। Risk probability and impact matrix assessment जो है वो असेसमेंट वही होगी कि आपने सेवेरिटी कैलकुलेट करनी होगी, वो लो है, हाई है, मीडियम है, वो आपने जो स्केल क्रिएट किया होगा उस हवाले से आपने उसकी असेसमेंट करनी होगी। Risk data qualitative quality assessment जो है वो क्या है, data must be relevant, complete and objective. Use of proper quality data reduces the effectiveness of this process and may even increase the probability of negative risk arising. ठीक हो गया। तो वो हो सकता है कि अगर आपने पुअर क्वालिटी का डाटा लिया है तो अगर वो डाटा की क्वालिटी आपकी ठीक नहीं है, डाटा की क्वालिटी से मुराद ये है कि जो आपने परसेप्शन ली है हाई, मीडियम और लो की, जो आपने देखा है, लेट से आपने डाटा कैलकुलेट किया है कि जो रिस्क था हाई था आपने उसको लो कंसीडर कर लिया है, वो डाटा जो आपने लिया है उसकी असेसमेंट या उसकी रिलायबिलिटी जो होगी वो डिपेंड करती है, या उसकी क्वालिटी क्या है वो डिपेंड करती है। आप एज ए रिस्क मैनेजर जो होगा, जो रिस्क मैनेजर होगा या एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर आपने रिस्क को असेस किया है, तो आप कितने परसेंट कॉन्फिडेंस होंगे, क्या क्वालिटी होगी उसकी कि आपने वो जो डाटा दिया है वो एक्यूरेट है, यानी आपने रिस्क को हाई कंसिडर किया तो हाई होगा, अगर लो कंसिडर किया है तो लो होगा, मीडियम कंसिडर किया है तो वो मीडियम होगा प्रोजेक्ट के ऊपर। और इन जो इसकी जो कंफर्मेशन है वो आप ओपीएस से भी कंफर्म कर सकते हैं, यानी डाटा ले सकते हैं, या लेसन रजिस्टर के अंदर अगर हमें प्रीवियस प्रोजेक्ट का लेसन रजिस्टर मिल जाए उससे भी आप हेल्प ले सकते हैं कि हमारी जो हमने असेसमेंट की है प्रोजेक्ट के ऊपर, रिस्क का जो डाटा लिया है वो कितना एक्यूरेट है, या क्या हमारा रेलेवेंट डाटा बनता है कि नहीं बनता जो हमने, जो ऑर्गेनाइजेशन ने पिछले प्रोजेक्ट्स में किया है। डाटा एनालिसिस में हमें क्या assessment of other risk parameter, जैसे हम अर्जेंसी है, proximity, dormancy, manageability, controllability, detectability, connectivity, strategic impact है, प्रॉपर्टी है, तो ये चीजें हमें क्या करती है कि ये भी हमें एनालिसिस यानी रिस्क पैरामीटर्स में हम इनकी, इनकी बेसिस पर भी हम जो एनालिसिस है वो कर सकते हैं। अर्जेंसी की बेसिस पे कर सकते हैं, कोई ऐसी एक्टिविटी हो सकती है जो कि इस हवाले से हो कि Stakeholders ये कह सकता है कि ये इस एक्टिविटी को हमने इस अंदाज में या पहले करना है या बाद में करना है, उस हवाले से भी आप रिस्क को कर, कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं या डाटा ले सकते हैं। रिस्क की कैटेगराइजेशन जो हमने पहले स्टडी की है डेफिनेट वही होगी, किस टाइप के रिस्क हो सकते हैं। आरबीएस में हमने रिप्रेजेंटेशन की थी, वो हमें सेम हमने रखनी है कि रिस्क कौन कौन से इंटरनल हैं, एक्सटर्नल हैं, या इंटरनल में टेक्नोलॉजिकल हैं या रिसोर्स है आपका, टेक्नोलॉजी की टेक्नोलॉजी में सिस्टम इंटीग्रेशन है, डेवलपमेंट टूल्स हैं, इंटरनल में हमारे पास लीगल या मार्केट रिस्क है, वो हम डिफरेंट अंदाज में हम कैटेगराइज कर सकते हैं रिस्क को। इस हवाले से भी हम देखेंगे कि जो Quantitative Analysis है वो कंप्लीट कर सकें हम। यही सेम मैट्रिक्स हम इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि हमने पीछे प्लानिंग में हमने मेंशन किया था कि हमने, हमने कहा कि हम तीन कैटेगरी का रिस्क लेंगे, लो, मीडियम और हाई। हम वही चीजें यूज करेंगे रिस्क रजिस्टर वाली जो हमने वहां पर देखी। यहाँ आपके लिए अंडरस्टैंडिंग के लिए मजीद भी ये स्लाइड मेंशन कर दी गई है यहाँ पर जो सेम हमने यूज की थी। एक यहाँ पर ये एक, जो है वो चार्ट आपको दिखाया गया है, ये या जिसको कहते हैं कि शीट दिखाई गई है, इसको आप अंडरस्टैंड करेंगे तो मजीद आपकी क्लैरिटी हो जाएगी रिस्क के हवाले से। जैसे यहाँ पर है सेवेरिटी है, प्रोबेबिलिटी और इंपैक्ट, यानी ओवरऑल सेवेरिटी क्या है। अगर आप लेट से एक रिस्क है uses of improper unsafe equipment, ये आपको एक इवेंट है आपका, उसकी सेवेरिटी क्या है, यानी अभी आप देख रहे हैं कि इस इवेंट की जो सेवेरिटी है वो है आ, उसका इंपैक्ट या प्रोबेबिलिटी क्या है, उसकी बेस पर हम सेवेरिटी कैलकुलेट करेंगे। और हमें पता है कि R is equal to P into I है, यानी प्रोबेबिलिटी इनटू इंपैक्ट है, ये हमारे पास फार्मूला भी मेंशन है। तो हम देखते हैं कि improper use of unsafe equipment है, अनसेफ इक्विपमेंट को अगर हम यूजेस करते हैं तो हमें क्या प्रोबेबिलिटी चांसेस क्या है कि ये जो है वो थ्रेट आएगा या अपॉर्चुनिटी होगी हमारे पास, यानी दोनों किस्म के रिस्क की कैलकुलेशन अगर हम देखें, यहाँ पर हम देख रहे हैं इम्प्रॉपर यूज कर रहे हैं तो डेफिनेट कोई थ्रेट होगा, तो थ्रेट की कैलकुलेशन होगी यहाँ पर, उसकी प्रोबेबिलिटी उसने मेंशन किया है कि ये मीडियम है।
तो मीडियम है, इसका मतलब है कि अगर ये रिस्क हैपन होता है, यानी 50% चांसेस हैं, या मीडियम की कैटेगरी वो मेंशन कर दी हुई है हमारे स्केल में, 40% है, 30% है मीडियम को कंसीडर करने के लिए, या 40 टू 60% है, तो इन बिटवीन कोई वैल्यू आ रही होगी तो हम देखते हैं कि वो, आ, हमारी मीडियम में आती है। अगर ये रिस्क हैपन होता है, इस वक्त प्रोबेबिलिटी थी, चांसेस उसके मीडियम है, अगर ये हैपन होता है क्योंकि अनसेफ इक्विपमेंट है, इसका इंपैक्ट वेरी हाई होगा, यानी इसकी सब, सब आप डिवीजन भी कर सकते हैं इनके ऊपर भी, जैसे very high, high, medium, low, very low, इनको भी सब कैटेगराइज कर सकते हैं अगर आप चाहें, मजीद डिटेल में जाना चाहें, वरना आप डायरेक्ट मीडियम को कंसीडर कर सकते हैं। इस तरह इंपैक्ट में हमने कहा कि अगर ये हैपन होता है रिस्क अनसेफ इक्विपमेंट के हवाले से, हमने देखा कि इसका इंपैक्ट वेरी हाई होता है, क्योंकि हो सकता है, हो सकता है कि एक इंसानी जान जो इम्प्रॉपर, अ, अनसेफ इक्विपमेंट है उसकी वजह से हो सकता है डेथ हो किसी की, तो इसका जो इंपैक्ट है वो हाई है, वेरी हाई हो सकता है। तो ओवरऑल अगर मीडियम और वेरी हाई की हमारी स्ट्रेटेजी ये होगी कि हम उसकी सेवेरिटी को हाई कंसीडर करेंगे, फिर उसकी कैलकुलेशन करेंगे प्रोबेबिलिटी और इंपैक्ट को देखते हुए, जो हमारे पास जो हमने यहाँ स्केल बनाया होगा उस वाले से हम देखेंगे कि वो किस कैटेगरी में आता है वो रिस्क। तो अगर वो वेरी हाई में आएगा तो वेरी हाई कंसीडर की जाएगा, और अगर वो हाई में आएगा तो हम सेवेरिटी जो है वो हाई कंसीडर करेंगे। अब यहाँ पर बात रहती है इंपैक्ट की, तो इंपैक्ट मैंने बताया टाइम, कास्ट और क्वालिटी और स्कोप में होता है। तो यहाँ पर हमने इंपॉर्टेंस देखनी है कि किस टाइप के इंपॉर्टेंस आपके क्लाइंट या कस्टमर या उस प्रोजेक्ट, पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पर प्रायोरिटी दी गई है। अगर यहाँ पर देख रहे हैं टाइम को कंसीडर किया जाएगा, यहाँ अगर टाइम को कंसीडर किया जाएगा तो यहाँ पर हम टाइम को कंसीडर करते हुए वेरी हाई रखा। इसका मतलब है कि अगर हम दें uses, use of, uses of improper और अनसेफ इक्विपमेंट, ये हमें टाइम के ऊपर क्लाइंट या कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी कि ये जो है एक्टिविटी के ऊपर जो इक्विपमेंट यूज हो रहा है उसकी टाइमिंग वेरी इंपॉर्टेंट है, तो हमने देखा कि हमने प्रायोरिटाइज टाइम को कर दिया। सेकेंडली हम कास्ट को देखें, थर्ड क्वालिटी को, फोर्थ स्कोप। तो इसका ये मतलब है प्रायोरिटीज जो है वो मेंशन कर दी जाएंगी प्लानिंग के अंदर कि प्रोजेक्ट के ऊपर क्लाइंट की क्या प्रायोरिटीज हैं। सबसे पहले वो बता देगा कि टाइम इंपॉर्टेंट है मेरे प्रोजेक्ट के ऊपर, उसके बाद कास्ट है, क्वालिटी है, या से स्कोप है। तो उस हवाले से हमें इम्पैक्ट्स भी मेंशन करना होगा। तो उसके हवाले से हमें एक सेवेरिटी भी आ जाएगी, कैलकुलेट हो जाएगी। और हम इसी तरह से दूसरे रिस्क जो हमने लिस्ट किए होंगे उनकी भी कैलकुलेशन कर लेंगे क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिवली, यानी हम उसको ओवरऑल मीडियम, हाई या लो या वेरी हाई इस तरह से कंसीडर करके हम कर सकते हैं। डाटा रिप्रेजेंटेशन में यानी रिस्क को जो आपने Qualitative Analysis किया है उसको डिफरेंट हम रिप्रेजेंटेशन में भी क्लाइंट या कस्टमर को सेटिस्फेक्शन के लिए कि ये रिस्क यहाँ पर है, या अपनी जो टीम है उसको कॉन्फिडेंस में लेने के लिए, या उसके ओवरऑल जो हमने रिस्क कंटीजेंसी रिजर्व जो लगाने हैं उसकी बेसिस पर हम ये देखते हैं कि कुछ रिप्रेजेंटेशन करते हैं ताकि हम वेरी श्योर हो जाएं कि जो रिस्क हमने कैलकुलेट किए या आइडेंटिफाई किए हैं ये हमारे प्रॉपर उसी एक्टिविटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, या जो कंटीजेंसी हम हमने रिजर्व लगाए हैं इस फेज पर, ये इस टाइमिंग में रजिस्टर रिस्क के प्रोजेक्ट के ऊपर वो प्रॉपर हमारे इंडिकेट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो हम कुछ रिप्रेजेंटेशन यूज करते हैं और मेथड है जो कि हायरार्किकल चार्ट्स भी हो सकते हैं या कोई और मेथड भी हो। जहां जैसे हमारे पास ये बबल चार्ट यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है, यानी टाइम फ्रेम है प्रोजेक्ट के ऊपर, first month, second month, third month है, कोई भी टाइम फ्रेम हो सकता है। और इस तरह वर्टिकली हम देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट की जो स्टेजेस हैं यानी ओवरऑल इम्पैक्ट होगा वो हम देख सकते हैं। यहाँ बड़े बबल का मतलब ये होगा कि बड़ा इम्पैक्ट है, यानी उसकी सिविरिटी हाई है, और छोटे बबल का यानी स्मॉलर साइज है उसका, वो शो करता है उसके यानी इम्पैक्ट को, यानी कम इम्पैक्ट है, ये सिविरिटी बहुत कम है उसकी with respect to this risk. तो हमें ये टाइम फ्रेम के हिसाब से जैसे ही प्रोजेक्ट प्रोग्रेस करता है तो टाइम फ्रेम के हिसाब से हमें ये बताया जा रहा है कि रिस्क कहाँ पर ज्यादा है कहाँ पर कम है। तो बबल चार्ट भी हमें रिप्रेजेंट, जैसे हमें स्केड्यूल होता है या हमारी एस कर्व है उसके हवाले से भी हम कह सकते हैं कि शो कराने के लिए हमें बबल चार्ट। इसकी दूसरी वे भी है कि हम बबल चार्ट को यानी बबल के साइज को ओवरऑल प्रोजेक्ट को एक हम एक फ्रेम में अगर हम देखेंगे तो हमारे बहुत सारे छोटे बड़े रिस्क मौजूद होंगे, यानी प्रोबेबिलिटी और इम्पैक्ट जो होगा उसके हवाले, उनकी वैल्यूज के हवाले से, या हम ये कह सकते हैं कि उनकी जो सेवेरिटी होगी ओवरऑल वो डिफरेंट प्रोजेक्ट के एस्पेक्ट को जाहिर करेगी। तो हम ये एक रिप्रेजेंटेशन ये भी बना सकते हैं कि कैसे कैसे हमारा रिस्क जो है वो कितना सेवेरिटी के रिस्क को देख रहा है। ओवरऑल हमें पिक्चर नजर आ जाती है कि सबसे जो जो बड़ा बबल है इसका ये मतलब है कि प्रोजेक्ट के ऊपर इस इस जगह पर हम शो कर रहे हैं कि ये एक बड़ा रिस्क है जिसको हमने क्लोजली देखना है, उसके बाद इसको देखना है, इसको देखना है। तो ये एक किस्म का एक बबल चार्ट एग्जाम्पल के तौर पर आपको शो कराया गया है ताकि आप इसको यूटिलाइज अगर करना हो या ये बबल चार्ट यूज करना हो तो आप प्रोजेक्ट के ऊपर यूज कर सकते हैं। हमें इसकी बेस पर हमें क्या करना है, जैसे हम Qualitative Analysis कर लेते हैं तो हमें डेफिनेट हमें क्या करना होता है कि प्रोजेक्ट के ऊपर रिस्क रजिस्टर को अपडेट करना होता है। Qualitative की बेस पर हम क्या करते हैं, रिस्क रजिस्टर को खाली अपडेट करते हैं। ये जो इंफॉर्मेशन हमने दी है, पहले हमने रिस्क रजिस्टर में हो सकता है सिर्फ और सिर्फ रिस्क को डिस्क्राइब किया हो और उसका रूट कॉज भी नहीं पता, उसकी कोई ऑनर पता है, डिस्क्राइब किया है, कैटेगरी पता है और डेट पता है। अभी हमें ट्रिगर भी नहीं पता, रिस्पॉन्स भी नहीं पता और रूट कॉज भी नहीं पता। हमें अभी इस वक्त इंफॉर्मेशन मिली कैलकुलेटिव यानी Qualitative Analysis में कि ये रिस्क सेवेरिटी इसकी कितनी है और इनका इंपैक्ट कितना है और प्रोबेबिलिटी कितनी है। इस रजिस्टर को हम क्या करेंगे, इस Qualitative Analysis की बेसिस पर हम अपडेट कर देंगे। जितने भी रिस्क होंगे उनको हम अपडेट कर देंगे, उनकी डिटेल यहाँ मेंशन कर देंगे।
इसके बाद हम क्या करते हैं, Qualitative Analysis करते हैं। क्वांटिटेटिव में हम क्या करते हैं, जैसे वर्ड से भी मेंशन है कि हम एक्यूरेट यानी डायरेक्ट कास्ट हम बता देंगे कि ये रिस्क ये हाई था, इसकी सेवेरिटी हाई थी या इंपैक्ट हाई था, तो इसका ओवरऑल इंपैक्ट ये पड़ेगा, स्केड्यूल पे इतना डेज का इंपैक्ट पड़ेगा, या क्वांटिफाई कर देंगे, या इतना ओवरऑल कास्ट वाइज हमें प्रोजेक्ट के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो इसको हम कहते हैं Qualitative Analysis, डायरेक्ट एनालिसिस करना। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, यानी assumption log, basis of estimate, cost estimate, cost forecast, duration estimate, milestone list, resource requirement, risk register जो हमने क्रिएट किया था आइडेंटिफाई अभी अभी हमने, रिस्क रिपोर्ट्स होंगी जो साथ में हमने क्रिएट की हैं, स्केड्यूल फोरकास्ट होंगे जो हमने स्केड्यूल से लिए होंगे। तो इस वाले से हम इन सारे डॉक्यूमेंट्स को यूटिलाइज करते हुए Quantitative Analysis करेंगे, जो कि क्रिएट करने यानी Quantitative Analysis करने के लिए हमें डिफरेंट मेथड भी यूज करने पड़ते हैं, expert judgement, data gathering, interpersonal team skills हैं, रिप्रेजेंटेशन है यानी अनसर्टेनिटी की रिप्रेजेंटेशन है, और डाटा एनालिसिस है। रिप्रेजेंटेशन के बाद आप उस डाटा को एनालाइज भी कर सकते हैं या गैदरिंग के बाद आप एनालाइज भी कर सकते हैं। डाटा गैदरिंग में इंटरव्यूज में भी use together to gather expertise regarding individual risk. आप इंडिविजुअल रिस्क, चूंकि आपने रजिस्टर में इंडिविजुअल रिस्क को आइडेंटिफाई करके आपने मेंशन कर दिया है, तो आपने अब यूज वर्डिंग जो यूज करनी है वो इंडिविजुअल इसलिए कर रहे हैं कि इंडिविजुअल रिस्क को आपने क्वांटिफाई करना है। पहले आपने क्वालिफाई किया उसको, यानी उसकी क्वालिटी चेक की कि हाई है कि लो है। अब हम क्या कर रहे हैं, कास्ट वाइज या या ओवरऑल प्रोजेक्ट के ऊपर स्केड्यूल वाइज कितना इंपैक्ट पड़ रहा है वो हम क्वांटिफाई करेंगे। उसके लिए हमें इंटरव्यूज जो है वो बेस्ट आइडिया है, उससे रिलेट यानी ऑनर कौन है, इंटरव्यू उसका करेंगे और उसके हवाले से हमें उसकी ओवरऑल जो इम्पैक्ट होगा प्रोजेक्ट के ऊपर वो हम देख सकते होंगे। उसके बाद हम डाटा एनालिसिस में जो टेक्निक यूज करते हैं सिमुलेशन है। ये जो इम्पैक्ट यानी इंटरव्यू की बेसिस पे हम करते हैं, बेसिकली हमें ओवरऑल आइडिया मिलता है कि डिजाइन के ऊपर वो जो रिस्क हमने जो इंटरप्रिटेशन करनी है या कोई और फंक्शन है, डब्ल्यू बी एस का एलिमेंट है या रिस्क कैटेगरी का एलिमेंट है, उसके हवाले से हम इंटरप्रिटेशन बना देते हैं उस इंटरव्यूज की बेसिस पर जो हमने उस आ, जो पर्टिकुलर Stakeholder से इंटरव्यू किया होगा उससे बताना हो, उससे पूछना होगा कि ये जो सेवेरिटी होगी, अगर उसकी सेवेरिटी हाई है तो कास्ट कितनी होगी, अगर सेवेरिटी हाई है स्केड्यूल में कितने डेज हम उसको इंटरप्रिटेशन करेंगे, मोस्ट लाइकली कितनी होगी, हाई कितनी होगी, लो कितनी होगी, यानी मीडियम कितनी होगी। तो हमारे पास ये एक चार्ट क्रिएट करेंगे इस Quantitative Analysis में और उसकी बेसिस पर हम बताएंगे कि ओवरऑल कंटीजेंसी रिजर्व हमने कितने रखने हैं।
Qualitative के बाद क्वांटिटेटिव जब हम करते हैं तो पता चल जाता है कि कंटीजेंसी रिजर्व हमें कितने लगाने उस खास एक्टिविटी पर, यानी क्रिटिकल क्रिटिकल पाथ पर जो एक्टिविटी होगी उसका एनालिसिस करेंगे क्वांटिटेटिव। एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोजेक्ट के ऊपर क्या सारे जितने आइडेंटिफाइड रिस्क होते हैं उनका सबका Qualitative Analysis किया जाता है या सिर्फ Qualitative Analysis किया जाता है। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रैक्टिकली प्रोस्पेक्टिव से ये वेरी इंपॉर्टेंट बात है कि आपके प्रोजेक्ट के ऊपर जितने भी आइडेंटिफाइड रिस्क होते हैं उनके ऊपर सबको Qualitative Analysis किया जाता है और जिनका इंपैक्ट वेरी हाई या जिसको कहते हैं हाई होगा, अगर रिक्वायर्ड होगी तो उसका Quantitative Analysis किया जाएगा। प्रोजेक्ट के ऊपर सारे आइडेंटिफाइड रिस्क का Quantitative Analysis नहीं किया जाता, यानी ये बात आपको पता होनी चाहिए। जितने भी क्रिटिकल पाथ पे एक्टिविटीज होती है उनके ऊपर उनके उन, उनके ऊपर Qualitative Analysis मस्ट किया जाता है। Quantitative Analysis सेलेक्टिव या हाई रिस्क जिनके ऊपर होता है या सेवेरिटी जिनकी हाई होती है उनके ऊपर हमें, वो चाहे पॉजिटिव रिस्क हो या नेगेटिव रिस्क हो, दोनों के ऊपर हमें Quantitative Analysis करना होता है। यानी प्रायोरिटाइज किया जाता है रिस्क को और प्रायोरिटाइज करके जिनकी सेवेरिटी हाई होती है और उनका सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं हम Quantitative Analysis करते हैं। डाटा एनालिसिस में यानी जो आपको डाटा मिल जाता है Quantitative Analysis करने के बाद, यानी इतना इंपैक्ट है स्केड्यूल वाइज हो या चाहे वो कॉस्ट वाइज हो या स्कोप वाइज या क्वालिटी वाइज, तो उसको हम एनालिसिस करते हैं, उस डाटा को एनालिसिस करते हैं। उसके लिए हम सिमुलेशन यूज कर सकते हैं। सिमुलेशन यही होता है कि जो एक्यूरेट, यानी किसी सॉफ्टवेयर की बेस पर हम एक्यूरेट उसको या टेस्ट करते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि वाकई ये इतना इंपैक्ट पड़ेगा, तो वो हम एनालाइज कर लेते हैं किसी सिमुलेशन की बेस पर। सेंसिटिविटी एनालिसिस भी करते हैं, डिसीजन ट्री एनालिसिस करते हैं, इन्फ्लुएंस डायग्राम यूज करके भी करते हैं। सबसे पहले अगर हम सिमुलेशन देखें तो हमने पहले भी बात की थी कि मोंटे कार्लो एनालिसिस जो है वो बेस्ट आइडिया है। वो मोंटे कार्लो क्या कहता है कि आप कोई इंडिविजुअल रिस्क को जिसको आपने क्वांटिफाई करना है किसी भी बेस पर आप उसको सिमुलेट कर दें, सॉफ्टवेयर यूज करते हुए आप उसको इंप्लीमेंट करें, उसका उसका इंपैक्ट भी बताएं, उसकी सेवेरिटी भी कंप्लीट बताएं और उसका जो है वो प्रोबेबिलिटी भी बताएं। उसके बाद से जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो सॉफ्टवेयर आपको बता देगा कि ये रिस्क इतना वाकई ये हैपन होना है या नहीं होना, या कितना इंपैक्ट आपने जो कैलकुलेट किया है वो सेम है कि नहीं है। तो सिमुलेशन के जरिए डाटा एनालिसिस कर लेंगे और एक्यूरेसी अपनी चेक कर लेंगे कि वाकई आपने ये किया है। यह यहाँ पर मेंशन भी कर दिया, प्रेडिक्टेड टोटल प्रोजेक्ट कास्ट जो है प्रेडिक्टेड है, जो कि हमने जो प्रोबेबिलिटी पे या इम्पैक्ट पे जो अनसर्टेनिटी थी उसके हवाले से जो है वो हमने कैलकुलेट किया होगा, उसको हम इस तरह से सॉफ्टवेयर बेस पे हम यूज़ करके करते हैं। और इसकी दूसरी रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर ये मेंशन कर दी गई है कि स्केजुअल रिस्क जो है वो यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। डिफरेंट लेवल के आप रिस्क करते हैं उनको आप देखते हैं कि यहाँ मैंने एक्टिविटी की, इसका ये सेवेरिटी है उसकी, दूसरी हाई है, तीसरी है। तो इस तरह से आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के जरिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर के जरिए आप उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्वांटिफाई कर सकते हैं कि स्केजुअल और कास्ट वाइज हमें कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है और कहाँ पर किस एक्टिविटी पर या किस जगह पर प्रोजेक्ट के फेज में हमें कितना इफेक्ट पड़ रहा होगा या इम्पैक्ट पड़ रहा है। इसके बाद सेंसिटिविटी एनालिसिस भी करते हैं। बाज़ दफ़ा हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट के ऊपर जब हम आइडेंटिफाई रिस्क कर लेते हैं तो हमें देखना होता है कि प्रोजेक्ट को एक जीरो लेवल क्रिएट करते हैं। हमें देखते हैं कि प्रोजेक्ट के ऊपर नेगेटिव रिस्क भी होते हैं और पॉजिटिव रिस्क भी होते हैं। वन साइड हम नेगेटिव कंसीडर करते हैं, वन साइड हम पॉजिटिव कंसीडर करते हैं। और हमने जितने भी जिनके ऊपर एनालिसिस कर लिया होता है, जैसे Qualitative Analysis हमने कर लिया और डाटा हमारे पास मौजूद है, तो हम सेंसिटिविटी एनालिसिस करेंगे कितनी डेविएशन है उसकी, आ, यानी एक रेफरेंस पॉइंट से कितना वो इम्पैक्ट कर रहा है। जैसे हमारे पास यहाँ अगर मेंशन करें इस साइड पे हम अपॉर्चुनिटी कंसीडर कर रहे हैं, इस पे थ्रेट्स कंसीडर कर रहे हैं, तो जीरो वैल्यू से हमें कास्ट वाइज कितना इंपैक्ट पड़ रहा है। अगर हम अपॉर्चुनिटी देखें तो कास्ट हमारे अपॉर्चुनिटी ये रिस्क जो है हमने देखा कि highest may be find fewer faults, यानी ये जो जो भी एक्टिविटी है वो हमें बता रही है कि बहुत कम चांसेस है ये फॉल्ट हैपन हो या फॉल्ट होंगे, तो ये किस्म की अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रही है। तो हम ये देख रहे हैं कि कोशिश करेंगे हम कि ये ऐसे ही हो और हमें मैक्सिमम बेनिफिट मिले इसका। तो हम देखते हैं सेवेरिटी की बेस पर हम उनको जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है उसको शो करके हम ये देख सकते हैं कि कितने बड़े थ्रेट्स हैं और कितने हमें। उससे हम क्या करते हैं ओवरऑल इस डाटा की बेस पर हम करते क्या हैं, बेसिकली बेनिफिट क्या है इस डाटे का, तो हम देखते हैं कि इसकी कैलकुलेशन करेंगे। अगर हम कास्ट वाइज देख रहे हैं तो हम कैलकुलेट करेंगे वन मिलियन यहाँ से सेव हुआ, वन मिलियन, टू मिलियन यहाँ से सेव हुआ, थ्री मिलियन यहाँ से सेव हुआ, वन टू थ्री, थ्री और थ्री सिक्स, सिक्स मिलियन हमारी अपॉर्चुनिटी है जो प्रोजेक्ट के ऊपर अगर हो तो हमें सिक्स मिलियन का प्रॉफिट होगा। और थ्रेट्स कितने हैं यहाँ पर हम देख कैलकुलेट करते हैं, टोटल टेन मिलियन है। तो टोटल टेन मिलियन में से सिक्स मिलियन को हम मैनेज कर देंगे तो ओवरऑल हमारे कॉन्सेप्ट में फोर मिलियन का लॉस हो सकता है, यानी कंटीजेंसी रिजर्व हमारे फोर मिलियन यूज होंगे। तो इस तरह से हम ये देख सकते हैं कि डाटा जो मिलेगा Qualitative और Quantitative में से हम सेंसिटिविटी एनालिसिस देख के हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं जो हम रिजर्व लगाने जा रहे हैं प्रोजेक्ट के ऊपर कास्ट वाइज, स्केड्यूल वाइज, किसी भी बेस पर, तो वो ओवरऑल प्रोजेक्ट के ऊपर इंपैक्ट कितना पड़ेगा। इनको माइनस करके थ्रेट्स से अपॉर्चुनिटीज को माइनस करके तो हम देखते हैं कि कितना इम्पैक्ट ओवरऑल है या कितनी हमें वो कास्ट लग रही है प्रोजेक्ट के ऊपर या स्केड्यूल यूज हो रहा है। इस किस्म की जो डायग्राम है या इस किस्म की जो रिप्रेजेंटेशन है उसको हम टर्नाडो डायग्राम या टर्नाडो रिप्रेजेंटेशन भी कहते हैं। तो ये बाज़ एग्जाम में ये आ जाता है कि टर्नाडो की एक्सप्लेनेशन होगी, इसी तरह जैसे मैंने बताया कि एक साइड पे थ्रेट होंगे, एक साइड पे अपॉर्चुनिटी होगी, उनका इम्पैक्ट बताया जाएगा, उसकी कैलकुलेशन की बेस पर हम फिर आ, क्या करते हैं कि थ्रेट्स में से अपॉर्चुनिटी को डिवाइड करते हैं, यानी सॉरी माइनस करते हैं, तो इस वजह से हमें मिलता है ओवरऑल डाटा। डाटा एनालिसिस में हम डिसीजन ट्री एनालिसिस भी कर सकते हैं कि अगर हमारा ऐसा हो तो हमें क्या मिलेगा। इसकी बेस पर हम ईएमवी कैलकुलेशन करते हैं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और मैं इसको टाइमिंग की वजह से मैं इसको यहाँ स्टॉप कर रहा हूँ, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में कर देखेंगे, और चूंकि बाकी टाइम ज़्यादा हो गया है।